Done. Hello everyone, good morning to all of you, welcome to the engineers Wallah. कैसे हैं आप सभी? एक बार कमेंट बॉक्स में जबरदस्त तरीके की एनर्जी होनी चाहिए। और आज हम लोग अपना नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है paint distemper and varnish. Exam में यहां से लगभग लगभग दो से तीन क्वेश्चंस जरूर आ जाते हैं भाई। और ये चैप्टर काफी इजी है, इंटरेस्टिंग है, डेली पर्पस में भी काफी कुछ नई चीजें आपको सिखा देता है जो आपको लाइफ में हमेशा कहीं ना कहीं जरूर काम आने वाली हैं। So please be ready for this class. ये क्लास काफी इंटरेस्टिंग है। लास्ट वाली क्लासेस के लिए आप लोगों को कितना एंजॉय किया, आप लोगों ने कितना सीखने को मिला, एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दूसरी एक चीज जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूं कि लास्ट वाली क्लास में शायद हमने एक चीज पे डिस्कशन किया था, वो शायद मैंने अपोजिट बता दिया, तो नो प्रॉब्लम, उसको मैं यहाँ पे क्लियर भी कर देता हूँ। आइसोट्रॉपिक और वो वाला जो पॉइंट चल रहा था शायद हमने अपोजिट लिख दिया है वहां पे, है ना। तो सिंपल है, आइसोट्रॉपिक के बारे में बता देता हूँ, एक मिनट, जस्ट वन मिनट रुक जाइए एक बार। हाँ ठीक है, अभी देखें एक बार, आइसोट्रॉपिक और होमोजीनियस के बारे में बात कर रहे थे। तो आइसोट्रॉपिक जो होता है बेटा वो होता है एक पॉइंट पर सभी डायरेक्शन में प्रॉपर्टी सेम, ठीक है, एक पॉइंट पर सभी डायरेक्शन में प्रॉपर्टी सेम होती है, this is isotropic. Homogeneous की बात करेंगे तो होमोजीनियस क्या होगा, तो देखेंगे एक बार, होमोजीनियस क्या होता है, सभी पॉइंटों पर एक डायरेक्शन में प्रॉपर्टी सेम, ठीक है, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, तो सभी पॉइंटों पर एक डायरेक्शन में प्रॉपर्टी सेम होमोजीनियस हो जाता है। और सभी पॉइंटों पर सभी डायरेक्शन में प्रॉपर्टी सेम आइसोट्रॉपिक और होमोजीनियस हो जाता है बेटा, ठीक है। अच्छा बेटा, मैंने देखा नहीं था कि टॉपिक कौन सा होगा, तो इस वजह से मैंने उस पर ध्यान नहीं दिया। प्लानर में यही था टॉपिक, ठीक है, तो प्लानर में मैंने यही वाला टॉपिक बनाया था, ओके। तो कोई टेंशन नहीं है, आप लोग टेंशन मत लो, सब चीज़ें कराई जाएंगी। ऐसा नहीं है कि मेरी क्लास पहली बार ही हो रही है फिर उसके बाद क्लास ही नहीं होगी, आराम से टेंशन मत लीजिए, क्लासेस सारी की सारी होंगी, इसलिए घबराने की आपको आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। चलिए तो एक बार जल्दी से बेटा, और सभी बच्चों ने ज्वाइन नहीं किया अभी तक, बताओ, दस बजे की क्लास होती है, दस बजे हमने बच्चा अभी तक अभी तक ज्वाइन नहीं किया आप लोगों ने, ठीक है। तो आइसोट्रॉपिक और होमोजीनियस, यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनते हैं। और एक और चीज आपको बता देता हूँ कि टिम्बर और जो आपका चैप्टर है टिम्बर और प्लाईवुड वाला, उसमें से भी दो से तीन क्वेश्चन ही आने हैं, यहाँ से भी दो से तीन क्वेश्चन आने हैं। तो भाई कम पढ़ के ज़्यादा मार्क्स लेने की आपकी जो टेक्निक होनी चाहिए वो यहाँ से होनी चाहिए ना यार, अप्रोच तो, ओके। तो एक बार इसको भी देखें, एक बार ध्यान से पढ़ने की कोशिश करेंगे, साथ साथ आंसर भी देंगे, क्या आंसर आ सकते हैं, किस तरीके से आंसर आएंगे, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसमें अपने एक एक करके समझने की कोशिश करेंगे paint distemper के बारे में। तो जल्दी से एक बार भाई पहले तो आप सभी लोग ज्वाइन कर लें, ठीक है, एक बार सभी लोग ईमानदारी से ज्वाइन कर लें भाई सेशन को, क्योंकि अभी तक यहाँ पे मुझे दिख भी नहीं रहे हैं बच्चे, ऐसे थोड़ी ना पढ़ाने का मन करेगा। और जैसा मैंने कहा था वैसा हो भी रहा है। कल वाली क्लास में <clears throat> आ, कम बच्चे, उसके बाद वाली में और कम बच्चे, ऐसे कम होते होते क्या होगा, एक दिन आप लोग दिखोगे ही नहीं, क्योंकि आपके अंदर एनर्जी नहीं आएगी। तो भाई प्लीज टाइम पर आने की कोशिश करें, टाइम पर आने की कोशिश करें, ठीक है। चलिए <clears throat> चलिए स्टार्ट करें हम लोग।
<clears throat> चलो स्टार्ट करें फिर। तो आज का जो सेशन है वो कौन सा रहने वाला है आपका, paint distemper और बिटमन, ये वाला चैप्टर, सॉरी paint distemper और varnish, ये वाला आपका चैप्टर यहाँ पे रहने वाला है, ठीक है, paint distemper एंड varnish. तो देखो सबसे पहले तो बात समझते हैं, पेंट और distemper का इस्तेमाल हम लोग हर जगह पर करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको बता दिया था बेटा कि होमोजीनियस आइसोट्रोपिक, शायद मैंने वहां पे फ्लो फ्लो में कई बार अपोजिट हो जाता है, टेंशन वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। तो अपोजिट मैंने शायद आपको बता दिया था, तो इतनी टेंशन उसकी मत लेना, सही है, हो जाता है कई बार, तो मैंने आपको इसको कवर कर दिया, क्लियर कर दिया, ठीक है। चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं बेटा आज का सेशन, जिसमें हम लोग बात करेंगे सबसे पहले पेंट के बारे में, देन उसके बाद में distemper के बारे में बात करेंगे, देन उसके बारे में बाद में हम लोग varnish के बारे में बात करेंगे, देन उसके बाद प्रैक्टिस क्वेश्चन के बारे में भी कुछ डिस्कशन करेंगे। एक चीज मैं आपको और क्लियर कर देता हूं कि ऐसा नहीं है कि ये मेरी क्लास जो है वो पहली बार है और लास्ट बार हो रही है। आपको बहुत जल्दी से ssc je का भी जो क्रैश कोर्स है वो DDA JE के एग्जाम से पहले चालू हो जाएगा, और वो वाली क्लास में मैं ही लेने वाला हूं सबसे पहले, तो वहां पे वो टॉपिक्स कवर कराऊंगा जो यहाँ पे कम कवर करवा पा रहा हूं, ठीक है ना। तो टेंशन मत लेना, इस तरीके की कोई परेशान होने की जरूरत आप लोगों को नहीं है, ठीक है। चलिए हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बिना टेंशन के आप लोग सिर्फ इसको पढ़ें एक बार, ठीक है, ओके। चलो अब देखेंगे एक बार, हम भी आ गए सर, ओके। नहीं बेटा तुम तो आ गए, लेकिन यहाँ क्लास में जितने बच्चे आने चाहिए ना वो दिखता नहीं है जोश मुझे, है ना। चलो अभी देखो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पे पेंट के बारे में। तो क्या लिखा हुआ है, paint is a type of safety material. Paint जो होता है वो एक सेफ्टी मटेरियल होता है, ठीक है, which create 16 to 150 micron thick layer on the surface. देखो समझने की कोशिश करेंगे। अब आप सभी को पता है पेंट ब्रश मैंने लगा दी कि पेंट और ब्रश का इस्तेमाल सर हम लोग जनरली क्या करते हैं, किसी जगह पर करते हैं, किसी सरफेस को कवर करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए। एक चीज तो क्लियर है कि बेटा ये आपका एक प्रोटेक्टिव मटेरियल होता है। कौन? जो पेंट है ना, पेंट आप लोगों का एक प्रोटेक्टिव मटेरियल होता है, ठीक है। क्या कह रहा हूं मैं, पेंट आप लोगों का एक प्रोटेक्टिव मटेरियल होता है। अब यहां पे मैंने बोला कि पेंट आपका एक सेफ्टी मटेरियल है, प्रोटेक्टिव और सेफ्टी मटेरियल दोनों ही हो सकता है। तो पेंट आपका एक सेफ्टी मटेरियल है जो कि 60 से 150 माइक्रोन की एक थिक लेयर बना देता है सरफेस के ऊपर। अच्छा, कल आप लोगों की एक एक्स्ट्रा क्लास है वो मैं लूंगा, डोंट वरी, परेशान मत होइए। कल आप लोगों की एक एक्स्ट्रा क्लास है वो मैं लूंगा, सीमेंट वाला चैप्टर उसमें कंप्लीट कराऊंगा, हो सकेगा तो कुछ और एडिशनल चैप्टर भी उसके अंदर मैं कराऊंगा, परेशान मत हो, सब कराऊंगा, ठीक है भाई। आप देखो जितना मुझे समय है, देखो एक चीज समझने की कोशिश करें, हमेशा क्या होता है चीजें है ना, ऑर्गेनाइजेशन भी डिसाइड करता है साथ में मिलके कि हमारे पास कितना टाइम है और हम कितना टाइम दे सकते हैं। लेकिन देखो जितना टाइम मिल रहा है उस टाइम के अकॉर्डिंग हम जो करवा पा रहे हैं वो आपको करवा रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है सिर्फ इतना ही होगा, ssc je का भी क्रैश कोर्स बहुत जल्दी आपके लिए आने वाला है, तो उसके लिए भी रेडी रहिएगा, वहां पे मैं बहुत सारी चीजों को कवर करवाऊंगा जो यहाँ पे नहीं करवा पाऊंगा, ठीक है। चलिए मॉर्निंग में हम लोग इसको शायद आ, आपको बताइए कितने बजे करें इसको, जो आपका क्लास है 10 बजे ठीक है मेरे हिसाब से, ठीक है। चलो, तो मैं लिखा कि पेंट एक टाइप का सेफ्टी मटेरियल है जो कि क्रिएट करता है लगभग 60 से 150 माइक्रोन की एक थिक लेयर को। 60 से 150 माइक्रोन की एक थिक लेयर को क्या कर देता है, ये पेंट बना देता है ऑन द सरफेस, सरफेस के ऊपर। फिर आगे लिखा है कि fluid paste for decorative purpose की एक फ्लूइड पेस्ट भी होता है, फ्लूइड पेस्ट होता है जो कि डेकोरेटिव पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाता है और ये मौसम के प्रभावों से भी बचाता है। और इस तरीके के एक प्रोटेक्टिव या डेकोरेटिव जो आपके पास मटेरियल होता है इसे हम लोग पेंट कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? हम लोग पेंट कहते हैं। तो ये वाली बात आपको पता होनी चाहिए थी। नेक्स्ट लिखा हुआ है कि जो पेंट है आपका वो प्रिवेंट करता है कोरोजन से और मेक द सरफेस ड्यूरेबल, और सरफेस को कैसा बनाता है, ड्यूरेबल सरफेस बनाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज समझ लेंगे कि भाई साहब पेंट के बारे में एक डिस्कशन सा चल रहा है और काफी इंपॉर्टेंट और इजी सा डिस्कशन यहाँ पे चल रहा है। तो मैंने क्या बताया कि पेंट जो होता है सर आपका वो क्या है, जस्ट वन मिनट, हाँ, पेंट आपका एक सेफ्टी और प्रोटेक्टिव मटेरियल है जो कि किसी भी एक सरफेस पर लगभग 60 से 150 एमएम की एक माइक्रोन की एक लेयर बना देता है। और फ्लूइड पेस्ट एक इसे मतलब पेंट को हम लोग एक डेकोरेटिव पर्पस की तरह यूज करते हैं जो कि मौसम के खिलाफ भी विरोध उत्पन्न करता है। और फाइनली लास्ट में लिखा है कि पेंट प्रिवेंट करता है जंग लगने से सरफेस को, मतलब कि सरफेस को ड्यूरेबल तो बनाता ही है लेकिन उसको जंग लगने से भी, कोरोजन होने से भी बचाता है। हालांकि सब लोग पेंट के बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं, पेंट कैसा दिखाई देता है। मार्केट में जरूर आप लोग अपने घरों में पेंट करने के लिए कभी ना कभी पेंट मार्केट में अपने पेरेंट्स के साथ या खुद अकेले भी पेंट खरीदने गए होंगे। कौन कौन गया भाई पेंट खरीदने के लिए? ठीक है, आप में से जरूर कई लोग पेंट परचेज करने के लिए गए होंगे मार्केट के अंदर। लेकिन बात आती है कि यहां पे हम लोग ये नहीं समझेंगे कि पेंट खरीदना कैसे है। इस चैप्टर में हम लोग समझेंगे कि पेंट को बनाया कैसे जाता है, कौन-कौन से इंग्रेडिएंट से बनाया जाता है, ठीक है। इस चीज के बारे में हम लोग इस लेक्चर के अंदर समझने की कोशिश करेंगे। अब देखें यहां पे सबसे पहले लिखा रखा है फंक्शन ऑफ द पेंट, कि पेंट के फंक्शंस क्या-क्या होते हैं, ठीक है। क्या कह रहा हूं मैं, पेंट के फंक्शंस क्या-क्या होते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले तो देखो भाई क्या कर रहा है ये, to protect the coasted sorry coated surface against the possible stresses mechanical और केमिकल। मतलब कि जो किसी भी एक सरफेस पर, ओके, किसी भी एक सरफेस पर जो मैकेनिकल और केमिकल स्ट्रेसेस आएंगे। मैकेनिकल केमिकल स्ट्रेसेस का मतलब क्या होता है? मैकेनिकल स्ट्रेसेस का मतलब हो गया कि उसमें कोई दरार आ गई, क्रैक्स हो गए, मतलब थर्मल स्ट्रेसेस की वजह से। दूसरा केमिकल स्ट्रेसेस मतलब वहां पे केमिकल रिएक्शन होगी, पानी गिरा तो सरफेस पे जो पेंट था वो आपस में उसके इंग्रेडिएंट ने आपस में केमिकल रिएक्शन कर ली, तो उन सभी से कौन बचाता है भाई? आपका पेंट बचाता है। दूसरा लिखा हुआ है प्रिवेंशन ऑफ द डेट्रिएशन, मतलब क्या होता है कई बार फिजिकल फिजिकली मतलब मान लो किसी चीज से आप रगड़ खा गया, पेंट पे किस कोई चीज से हमने रगड़ दिया, ठीक है, तो उससे क्या होगा, पेंट का खराब हो जाएगा पेंट। दूसरा मान लो एनवायरमेंटल, आसपास मौसम का प्रभाव पड़ गया, तो मौसम के प्रभाव के कारण भी क्या होगा, पेंट मौसम के प्रभाव के कारण भी सरफेस आपका खराब हो जाएगा। तो सरफेस को इन चीजों से बचाने के लिए भी हम लोग क्या करते हैं, पेंट करते हैं, ठीक है। तो पेंट क्या करता है, प्रिवेंट करता है डेट्रिएशन से। और डेट्रिएशन किस किस वजह से हो सकता है, फिजिकल या एनवायरमेंटल रीजंस के कारण से हो सकता है। नेक्स्ट लिखा हुआ है decor decorate the structure by giving the smooth and the colourful finish. किसी भी एक सरफेस को, किसी भी एक स्ट्रक्चर को जब हम लोग एक स्मूथ और कलरफुल फिनिश देना चाहते हैं तो वहां पे भी पेंट एक बहुत अच्छी भूमिका निभाता है। नेक्स्ट लिखा हुआ है इस जगह पे protect against the formation of the bacteria and the fungus which are hygienic and the gives the ugly looks to the wall. मतलब कि ये प्रोटेक्ट करता है एक सरफेस को अगेंस्ट द बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से बचाता है, फंगस वगैरह लगने से बचाता है, और ये अनहाइजेनिक जो आपके पास पार्ट है, मतलब अनहाइजेनिक और जो अगली भद्दा जो रूप है दीवार का, उससे बचाता है अपने स्ट्रक्चर या दीवार को। मतलब कि कोई भी दीवार भद्दी वगैरह दिख रही है तो उसके लिए भी पेंट का इस्तेमाल किया जाएगा। नेक्स्ट है मेटल सरफेसेस जो होती हैं, मेटल के जो स्ट्रक्चर हैं उन पर जंग लगने से बचाने का काम किसका है भाई, पेंट का है। Next is protects against the decay of wood work. मतलब कि जो लकड़ी का काम है उस लकड़ी के काम में कोई बेकार इस तरीके की हानि ना हो, हार्मफुल ना पहुंचे, उसको हार्म ना पहुंचे, उससे बचाने के लिए भी हम लोग पेंट करते हैं। मतलब कि लकड़ी के सरफेस पर पेंट किया जाता है और आयरन सरफेस पर भी पेंट करते हैं हम लोग। और जो आपके पास में वो दीवार होती है, ब्रिक वॉल होती है, उसके ऊपर भी हम लोग प्लास्टर के बाद में पुट्टी वगैरह करके हम लोग पेंट करते हैं। मतलब कि अलग अलग सरफेसेस पर हम लोग पेंट करते हैं। लेकिन मुद्दा ये आता है कि सर अलग अलग सरफेसेस पर जो हम लोग पेंट कर रहे हैं तो उस अलग अलग सरफेस पर अलग अलग तरीके का पेंट किया जाएगा। बिल्कुल सही बात है। तो हर एक अलग अलग टाइप के सरफेस के ऊपर पेंट जो होता है वो भी अलग टाइप का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। कहीं पे हम लोग आयरन सरफेस के लिए एक स्पेशल टाइप का पेंट इस्तेमाल करेंगे और लकड़ी के सरफेस के लिए अलग तरीके का, ब्रिक वॉल के लिए अलग तरीके का पेंट इस्तेमाल करेंगे। इवन मेटल सरफेसेस पर भी हम लोग अलग तरीके का इस्तेमाल करेंगे। व्हीकल के ऊपर हम लोग अलग तरीके का इस्तेमाल करेंगे। ऑडिटोरियम्स के अंदर हम लोग अलग तरीके का इस्तेमाल करेंगे। सैनिटरी पाइप्स के ऊपर हम लोग अलग तरीके का पेंट इस्तेमाल करेंगे। तो अलग अलग तरीके के जो पेंट हैं वो आपके इस्तेमाल किए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से कुछ ओके सर ग्रुप में क्वेश्चन सेंड किए हैं कल ही और कल से ही पूछ रहे हैं सर रिप्लाई क्यों नहीं दे रहा है सर कुछ भी, कौन, कौन मतलब किस ग्रुप में किया है, क्या ग्रुप क्या रिप्लाई करना है भाई, मतलब क्या क्वेश्चन है आपका, एक बार यहाँ पूछ लीजिए, कोई बात नहीं, ठीक है। देन उसके बाद ये समझ में आ गया। तो हमने सबसे पहले ये समझा कि sir what is the paint, actually में पेंट क्या होता है, ठीक है। पेंट एक सेफ्टी मटेरियल है जो कि लगभग 60 से 150 माइक्रोन की एक थिक लेयर बना देता है किसी भी एक पेंटेड सरफेस के ऊपर, ठीक है। उसके बाद एटमॉस्फेयर से बचाता है, साथ ही साथ जंग लगने से बचाता है और स्ट्रक्चर को या सरफेस को कैसा बनाता है, ड्यूरेबल बनाता है। उसके बाद कुछ फंक्शंस बता दिए कि पेंट के कुछ फंक्शंस यहाँ पे इस तरीके से होते हैं, ठीक है। ये समझ में आ गया।
अब यहां पर बेटा हम लोग समझेंगे कि पेंट जो होता है उस पेंट के कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं। पेंट कंपोनेंट मतलब कि पेंट किस-किस चीज से मिलकर के बना है। जैसे हमने सीमेंट के अंदर बात की तो लॉस में है एम्स, मतलब lime, silica, alumina, iron oxide, magnesia और सल्फर से बनाते हैं। सेम ऐसी जब ब्रिक के बारे में बात करी तो ब्रिक, ब्रिक के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे कि ब्रिक जो होती है आपके पास में, वो ब्रिक, आ, जब हम लोग ब्रिक के बारे में बात करते हैं तो ब्रिक में बताया था आपको सलीम, मतलब silica, alumina, iron oxide, lime और मैग्नीशिया, ठीक है, इस तरीके से बताया था। ओके, और सेम टू सेम यहां पे जब मैं बात करूंगा तो यहाँ पे base, vehicle, pigments, drier, thinner, solvent और फिलर और एक्सटेंडर होते हैं, ठीक है। चलिए सर, मैं भी दो तीन बार पूछ चुका हूं, मुझे कोई रिप्लाई नहीं मिल रहा है सर। किस चीज का मतलब कौन सा है भाई, कौन सा क्वेश्चन है, क्या है? स्लैब का क्वेश्चन था सर। अच्छा ठीक है, मेरे को ही पूछा था कि आपने, हो सकता है बेटा मैंने नहीं देखा हो क्योंकि मल्टीपल बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं, कई बार कई बार नहीं दिखाई देता है या फिर हमें इतना समय नहीं मिल पाता है कई बार, लेकिन अगर अभी देखूंगा मैं तो डेफिनेटली उसका रिप्लाई कर दूंगा। कौन से ग्रुप में एक बार ये बता दीजिए ताकि मैं एक बार देख लूं उसको और आपका रिप्लाई दे दूं, ठीक है। चलिए, पीडीएफ इसका बेटा यहाँ पे मिलेगा, आप इसको देख सकते हैं, पीडीएफ आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। इस टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों को यहाँ पे आपका पीडीएफ जो है वो मिलेगा, ठीक है। ओके, चलिए अब देखो बेटा ध्यान से समझने की कोशिश करना। यहाँ पे देखो मैंने आपको क्या बताया है, मैंने आपको बताया कि सर यहाँ पे आपके पास कुछ कंपोनेंट होते हैं किसके, पेंट के। जैसे कि आपके पास बेस एक आ, आपके पास में क्या है यहाँ पे कंपोनेंट है पेंट का बेस, उसके बाद में है आपका व्हीकल, व्हीकल के बाद में है आपका पिगमेंट्स, ठीक है, पिगमेंट के बाद में है आपका ड्रायर, ड्रायर के बाद में है आपका थिनर, और थिनर या थिनर या इसको हम लोग सॉल्वेंट भी कह सकते हैं। उसके बाद में है फिलर या एक्सटेंडर इसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके कुछ छह यहाँ पे कंपोनेंट होते हैं, किसके, यहाँ पे छह कंपोनेंट है आपके पास में पेंट के, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। यहाँ पे छह कंपोनेंट को याद कैसे करेंगे वो भी आप लोगों को मैं बता दूंगा, ठीक है। चलिए, तो ये आपका भाई टेलीग्राम चैनल है, आप इस पर कनेक्ट कर सकते हैं मेरे साथ में, ठीक है, टेलीग्राम चैनल पे। और यहाँ पे आप लोगों को जो भी इसके नोट्स मैं बनाता हूँ या जो भी नोट्स आप क्लास में पढ़ रहे हैं वो नोट्स आपको वहां पे मिल जाएंगे, ठीक है। और भाई आपको, हाँ ठीक है यशराज, कोई बात नहीं भाई, आपको मिल जाएगा रिप्लाई, डोंट वरी, ओके, परेशान मत होइए। चलिए, तो यहाँ पे हम मैंने आपको बताया कि सबसे पहले व्हाट इज द पेंट, फिर उसके बाद में पेंट के फंक्शंस, पहले तो पेंट क्या होता है, उसके बाद में पेंट के फंक्शंस क्या होते हैं, और पेंट के फंक्शंस के बाद में पेंट के कंपोनेंट क्या क्या होते हैं, ठीक है। ओके, मेरा एचएसएससी का JE का एग्जाम है, लास्ट मोमेंट में रिवाइज करने के लिए कोई सॉल्यूशन बता दो सर, ठीक है। लास्ट बेटा ये करवा तो रहे ना आप लोगों को, मतलब इससे बेहतर और क्या होगा, रिवाइज ही तो करवा रहे हैं, फिर और नेक्स्ट सब्जेक्ट चलेगा, फिर और नेक्स्ट सब्जेक्ट चलता रहेगा इस, इस चीज में, ठीक है। ओके चलिए ठीक है, मैं बता दूंगा बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। ओके चलिए, अब देखो यहाँ पे हमने एक ट्रिक बना रखी है बेटा इसको याद करने की, ठीक है। किसको याद करने की बेटा, अब इस पेंट के जो कंपोनेंट है, इन कंपोनेंट को याद करने की मैंने एक ट्रिक बना दी। क्या नाम है इसका, लिखा हुआ है दादा का टीवी देख के बीपी इंक्रीज हो गया। क्या लिखा मैंने, दादा का टीवी देख करके बीपी इंक्रीज हो गया, ठीक है। अब देखो यहां पे डी का मतलब क्या है, डी का मतलब है बेटा ड्रायर, डी का मतलब क्या है, ड्रायर, ठीक है, सॉरी ड्रायर को सही लिख देता हूं, ड्रायर, ठीक है। उसके बाद टी का मतलब है बेटा थिनर, टी का मतलब क्या है, थिनर है। वी का मतलब क्या है बेटा, व्हीकल, वी का मतलब है व्हीकल। उसके बाद में बी का मतलब है बेटा बेस, और पी का मतलब है पिगमेंट। क्या मतलब है पी का, पी का मतलब है पिगमेंट्स। ओके, क्लियर हो गया, समझ में आ गई बात। अब देखो तुम्हें लगा होगा कि सर एक चीज ने आपने नहीं बताई, फिलर या एक्सटेंडर, इसके बारे में हम लोग लास्ट में बात कर लेंगे, ठीक है। चलिए तो ट्रिक देखो एक बार, क्या मतलब है बेटा, ट्रिक लिख रहा है यहाँ पे, दादा का टीवी देख के वीपी इंक्रीज हो गया, कोई दिक्कत किसी को नहीं सर, ठीक है। तो यहाँ पे कितना मस्त चीज लिखी हुई है, ओके। चलो तो यहाँ पे समझ में आ गई होगी कहानी आप लोगों को। भाई मैंने क्या बोला आप लोगों को, देखो आप लोग यहाँ पे कनेक्ट कर लो, मैं आपके सारी डाउट्स सारी जो भी आप लोगों को चाहिए, जो भी चीज आप लोग डिमांड कर रहे हैं वो सब मैं यहाँ पे यहाँ पे पूरा कर दूंगा आप लोगों के। मेरे को देखो यार आजकल ना थोड़ा टाइम भी चाहिए होता है, आपको पता है सभी के एग्जाम्स है, पेड बैचेज भी चल रहे हैं, ये वाले बैचेज भी चल रहे हैं, हमारे ऊपर भी काफ़ी वर्कलोड होता है यार। तो आप प्लीज़ एक बार यहाँ पे मेरे साथ कनेक्ट कर लें। ऐसा नहीं मैं रिप्लाई नहीं देता, मैं रिप्लाई सभी को देता हूँ, लेकिन जैसे मैंने एक ये वाला अभी आज सुबह ही पढ़ा, जो मैंने आज यहाँ पे आपको फाइनल एक्सप्लेन किया आइसोट्रोपिक और होमोजीनियस वाला, मैंने आज ही देखा, मेरा ध्यान आज ही गया कि हाँ शायद मैंने उल्टा बता दिया, क्योंकि कई बार ना हम लोग स्क्रीन पर देखते हैं तो खुद पढ़ाते टाइम नहीं पता चलता, सामने जब स्क्रीन पर हम लोग देखते हैं कि अच्छा हमने ये बता दिया, देखते ही मेरे समझ में आ गया था कि यार मैंने अपोजिट बोल दिया इस चीज को, ठीक है। तो मैंने आपको आज क्लास में आते ही इसको कवर कर दिया। एक बच्चे का पर्सनली भी ऐसा कुछ मैसेज आ रखे थे दो तीन बच्चों के, चलो तो ये समझ में आ गया। अब मैंने क्या बताया कि what is the paint, paint के फंक्शंस, पेंट का यहाँ पे कंपोनेंट, और कंपोनेंट में भी मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे दादा का टीवी देख के वीपी इंक्रीज हो गया, D for dry, T for thinner, V for vehicle, B for base, P for pigment. तो ये बेटा आप लोग याद कर लोगे बड़े आसानी से, सिस्टमेटिक वे में आपको याद हो जाएंगे, नो प्रॉब्लम, आराम से तसल्ली से याद कर सकते हो। अब <clears throat> बात आती है सर, हम लोग सबसे पहले बात करेंगे बेस के बारे में कि व्हाट इज द बेस, ठीक है। एक बार कमेंट बॉक्स में भाई एनर्जी एनर्जी थोड़ी दिख जानी चाहिए, है ना, थोड़ा मुझे भी मजा आए क्लास लेने में, ओके। नेक्स्ट मेरे को भी क्लास लेने में थोड़ा मजा आए, एंजॉय करूं मैं भी आप लोगों के साथ में। सो प्लीज एक बार कमेंट बॉक्स में आप लोग एक बार जोरदार तरीके से एकदम दिल विल आग बाग सब बना दो, ताकि हम लोग इसको थोड़ा एनर्जेटिक वे में पढ़ें। और दूसरी चीज, एग्जाम में भाई यहां से क्वेश्चंस आते हैं तो आप लोगों को थोड़ा ध्यान से इसको पढ़ना होगा। कोशिश करें क्लास में ही कवर कर लें, छोटा सा टॉपिक है, बहुत लंबा टॉपिक नहीं है, लेकिन दो घंटे में आराम से याद किया जा सकता है, इसलिए तसल्ली से और बिल्कुल अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं इसको, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब देखो यहां पे मैं क्या बोला आप लोगों को, बेस के बारे में बात करेंगे। तो बेस क्या होता है बेटा, ये एक सॉलिड सब्सटेंस होता है। क्या होता है बेस जो होता है आपका, ये एक सॉलिड सब्सटेंस होता है। सॉलिड सब्सटेंस का मतलब क्या होता है बच्चे, तो सॉलिड सब्सटेंस का मतलब ये होता है कि एक, जैसे आपने देखा होगा, जैसे आपने नमक के ढेले देखे होंगे, मिट्टी के ढेले देखे होंगे, तो ये एक तरीके का एक सॉलिड सब्सटेंस होता है, ठीक है ना। कैसा होता है, एक सॉलिड सब्सटेंस होता है। और इसी को इसी को हम लोग मेल्ट करके, घोल करके हम लोग क्या बनाते हैं, पेंट बनाते हैं। पहले तुमने देखा होगा, और मुझे बताना भी कौन कौन बच्चे ने देखा है, पहले क्या होता था गाँव में ना, व्हाइट वॉशिंग बोलते हैं उसको, गांव में क्या करते थे, घरों में ना पेंट करने के लिए एक सबसे सस्ता साधन होता था, वो होता था चूना, या फिर उसको बोल दो आप लोग सफेदी। क्या बोल दो, गांव में हम लोग उसको सफेदी बोलते थे। कौन कौन जानता है भाई उसके बारे में बताना मुझे। सफेदी बोलते थे। उस सफेदी को हम लोग क्या करते थे बेटा, पानी में घोल देते थे, तो वह ढेले के रूप में आता था, एक थैले में या एक कट्टे के अंदर, या फिर बोल सकते हैं बोरे के अंदर, एक जो बहुत सारे बड़े बड़े ढेले होते थे व्हाइट कलर के, उसमें लेके आते थे घर पे, पानी में डुबोते थे, थोड़ी देर डुबो के रखते, उसमें से धुआं वगैरह झाग वगैरह निकलता था और उसके बाद हम उसको इस्तेमाल कर लिया करते थे, ठीक है। तो वैसा ही एक सॉलिड सब्सटेंस होता है, कौन आपका, दिस इज द बेस. क्या होता है बेटा, बेस होता है। ओके, आज भी मिलता है सर, हाँ गांव में आज भी इस्तेमाल करते हैं लोग इसको, नो प्रॉब्लम, ठीक है। चलो, तो मैंने क्या बोला, एक सॉलिड सब्सटेंस है। फिर आगे लिखा हुआ है it imports it imparts the durability. ये क्या करता है बेटा, ये पेंट की या पेंट जिस सरफेस पर किया जाएगा उस सरफेस की ड्यूरेबिलिटी को इस्तेमाल किया जाता है। ओके, चलिए, तो क्या लिख रहा है इस जगह पे, ये पेंट की ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है, पेंट की लंबी उम्र दिखाता है, मतलब जो पेंट सरफेस होता है उसकी सरफेस की जो उम्र है या सरफेस की जो लाइफ है उसको काफी लंबा कर देता है जब हम लोग इस पेंट का इस्तेमाल करते हैं किसके ऊपर, एक सरफेस के ऊपर, और उस सरफेस में स्पेशली जो वी बेस मिला हुआ है जिससे पेंट को बनाया जा रहा है, वो बेस का काम है पेंट जिस सरफेस पर किया जाए उसकी ड्यूरेबिलिटी को इंक्रीज कर देना। तो लिखा हुआ है it impart the durability of the surface which is painted. जिस सरफेस को हम लोग पेंट कर रहे हैं उस सरफेस की ड्यूरेबिलिटी को ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाने वाला जो आपके पास में कंपोनेंट है वो है आपका बेस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं। It prevents the shrinkage after drying. ये क्या करता है, सूखने के बाद में ये पेंट के अंदर ये shrinkage, it it prevent the shrinkage, prevent है बेटा आपका, it prevent prevent the shrinkage, V है आपका है ना, it prevents the shrinkage after the drying. जब पेंट आपका सूख जाता है तो उस पेंट के अंदर ये उसमें श्रिंकेज नहीं आने देता। श्रिंकेज मतलब सिकुड़ने नहीं देता उसको, उसके अंदर सिकुड़ेगा वो तो सरफेस के ऊपर क्रैक्स आ जाएंगे। तुमने देखा होगा कई बार दीवार पे एक पेंट कर देते हैं तो उसमें बारीक बारीक क्रैक्स आना चालू हो जाते हैं, तो किसके कारण से आएंगे, वो आएंगे श्रिंकेज के कारण से। तो ये श्रिंकेज से भी बचाता है। जब आपका पेंट सूख जाता है तो पेंट के सूखने के बाद में ये उस सरफेस पर क्रैक्स को भी बचाता है, ठीक है ना। एक बच्चा कह रहा है सर हिंदी में अभी नहीं पढ़ाते हैं सर प्लीज, बेटा हिंदी में ही बोल रहा हूं मैं शायद, है ना, और हर चीज को एक्सप्लेन करके हिंदी में ही बताता हूं। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो देखो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं और ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर काफी बार आ भी चुके हैं। जैसे व्हाइट लेड जो होता है, तो व्हाइट लेड का इस्तेमाल हम लोग वुडन सरफेसेस पर करते हैं। किस पर? वुडन सरफेस पर। तो एग्जाम में पूछा जाएगा which of the following is a base use in the Paint for use for the wooden surface. Wooden surface पर यूज किए जाने वाले पेंट के अंदर बेस के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो हम लोग इस्तेमाल करते हैं व्हाइट लेड का। दूसरा है आयरन सरफेस पर हम लोग किसका इस्तेमाल करेंगे? तो हम लोग इस्तेमाल करेंगे बेटा रेड लेड का, ठीक है। उसके बाद तीसरा है आपके पास आयरन सरफेस, यानी कि आयरन सरफेस पर प्राइमर के रूप में या प्राइम कोट के रूप में, तुमने देखा होगा आयरन सरफेस पर हम लोग क्या करते हैं, पहले हम लोग प्राइमर लगाते हैं और प्राइमर के बाद में हम लोग उसके ऊपर फिर पेंट करते हैं ताकि उसको जंग से बचाया जा सके। तो प्राइम कोटिंग के लिए हम लोग आयरन ऑक्साइड या रेड ऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं। और सल्फर अफेक्टेड सरफेस जो होती है या to decrease the effect of the industrial gases, जैसे कि ओशियन वेव्स है या इंडस्ट्रियल गैसेस के इफेक्ट को डिक्रीज करने के लिए हम लोग जिस बेस का इस्तेमाल करेंगे वहां पे पेंट करने के लिए वो है जिंक ऑक्साइड। किसका इस्तेमाल करेंगे बेटा? जिंक ऑक्साइड का। एनिमल पेंट्स क्या होते हैं इनके बारे में आगे मैं डिस्कशन करूंगा इसी लेक्चर के अंदर, लेकिन फिलहाल अभी तक ध्यान रखें एनिमल पेंट में व्हीकल बेस के रूप में टाइटेनियम का इस्तेमाल किया जाता है। और सबसे लास्ट में प्राइम कोटिंग और वुडन सरफेस, जैसे आपका यहाँ पे आयरन सरफेस पर प्राइम कोटिंग के लिए तो रेड ऑक्साइड या आयरन ऑक्साइड, और यहाँ पे आप लोगों का दिखा रखा है एल्यूमिनियम पाउडर का इस्तेमाल करते हैं हम लोग वुड सरफेस पर प्राइम कोटिंग के लिए। तो वुड सरफेस के लिए एल्यूमिनियम पाउडर, आयरन सरफेस के लिए आपका रेड ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड, और वुडन सरफेस के लिए पेंट के रूप में व्हाइट लेड और आयरन सरफेस पर पेंट के रूप में रेड लेड का इस्तेमाल किया जाता है। दिमाग में फिट करो इन चीजों को कुछ, ठीक है, एक दिमाग में इन चीजों को थोड़ा सा फिट करो बेटा। देखो सुनो यार, देखो बात ध्यान से, एक बच्चे, कई बच्चे कह रहे हैं हिंदी भी सर, हिंदी भी पढ़ाएं। देखो बेटा हिंदी में ना मतलब इतना जबरदस्त कंटेंट नहीं बन पाता, मैं आपको टू बी ऑनेस्ट बता रहा हूँ। जितना यहाँ पे मैं कम समय में पढ़ा पा रहा हूँ ना, हिंदी में पूरी थ्योरी बन जाती है और ये सब्जेक्ट काफी ज्यादा अजीब सा बन जाएगा ये सब्जेक्ट, ठीक है ना। तो इसको मिक्सअप पढ़ा रहा हूँ, बोल तो मैं हिंदी में रहा हूँ, पढ़ा तो मैं एक्सप्लेन करके हिंदी में रहा हूँ, कौन सी चीज क्या होती है इसको एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ बढ़िया तरीके से, तो प्लीज इसको थोड़ा सा मेंटेन करने की कोशिश करें, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे मैंने लिखा नेक्स्ट आपका उड़ीसा का एग्जाम है, उड़ीसा ए के जे सर O S S C JE का मेन एग्जाम है 16 अगस्त को। चलो ठीक है, इसके बारे में हम लोग प्लान करते हैं कुछ ना कुछ, ठीक है। आपका एक एक बच्चे का जे एस एस सी का भी एग्जाम है ना, जे एस एस सी वाला एग्जाम किस किस का एक बार बताना मुझे कॉमेंट बॉक्स में। चलो आगे बढ़ते हैं, एक बार देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है। तो भाई ये जो है ना आपके पास में, these all are the bases. Base का मतलब है ये एक सॉलिड सब्सटेंस है जिससे मेनली हम लोग पेंट को बना रहे हैं। अब यहाँ पे मैंने बताया कि पेंट क्या करता है, जिस सरफेस पर किया जाएगा उसकी ड्यूरेबिलिटी को तो बढ़ाता ही है, लेकिन पेंट जब सूख जाता है तो उसमें सिकुड़ने नहीं देता, पेंट में श्रिंकेज नहीं आती, जिसके कारण से उसमें क्रैक्स भी नहीं आते, तो उसको भी प्रिवेंट करता है। फिर मैंने बता दिया कि रेड लेड का इस्तेमाल आयरन सरफेस पर मेन पेंट के रूप में पेंट करने के लिए किया जाएगा। उसके बाद में वुडन सरफेस के लिए हम लोग व्हाइट लेड का इस्तेमाल करेंगे, वुडन सर, और उसके बाद में आयरन सरफेस पर प्राइम कोटिंग के रूप में रेड ऑक्साइड है, आयरन ऑक्साइड, और सल्फर अफेक्टेड सरफेसेस जो होते हैं वहां पे जिंक ऑक्साइड का पेंट के अंदर। देन इसके बाद में एनिमल पेंट के अंदर टाइटेनियम का बेस के रूप में इस्तेमाल करते हैं, और prime coating on the wooden surface को हम लोग एल्यूमिनियम पाउडर के रूप में इस्तेमाल करेंगे बेस को, ठीक है। चलिए ये भी बताएं एक बार कौन से बच्चे आप में से किस स्टूडेंट का कौन से आ, पेपर का एग्जाम है, ये मतलब पेपर है आपका आ, अगस्त के अंदर है, सितंबर के अंदर, जब भी है, तो कौन सा एग्जाम है जो आप लोग टारगेट कर रहे हो, तो एक बार वो मुझे नाम के साथ में जरूर बताएं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ZnO2 मतलब जिंक ऑक्साइड जो होता है वो बेस्ट होता है फाइनल कोटिंग के लिए। जब हम लोग पेंट कर रहे होते हैं तो वहां पे तुम देखा होगा एक कोट कर दी, फिर तुमने एक और कोटिंग करी, फिर एक और कोटिंग करी, तो फाइनल कोट के लिए जिंक ऑक्साइड सबसे बेस्ट होता है क्योंकि यहां पर कोई क्रैक नहीं होता जब ZnO2 हम लोग यूज करते हैं पेंट के अंदर, ठीक है ना भाई, क्लियर समझ में आ गया। पेंट के अंदर यदि जेड जिंक ऑक्साइड का इस्तेमाल कर रहे हैं तो वहां पर कोई भी आप लोगों का वहां पे नुकसान नहीं होता और सबसे बढ़िया रिजल्ट आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। ओके, हिंदी में पढ़ाई DDA JE OSSC, okay, JSSC, LRC, BTSC, DDA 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 DDA। तो मेनली तो डीडीए वाले बच्चे हैं, और भाई डीडीए वाले जो बच्चे हैं उनकी तैयारी तो यहाँ से भी हो सकती है, मतलब यहाँ से होगी। साथ में डीएफसीसीआईएल, एनएचपीसी वाले बच्चे यहीं से तैयारी कर सकते हैं, और एसएससी, जेएसएससी वाले बच्चे भी यहाँ से तैयारी कर सकते हो। सारे एग्जाम की तैयारी भाई ओएसएससी, जेएसएससी, एसएससी, डीआरडीओ सभी एग्जाम की तैयारी बेटा आप लोग यहाँ से कर सकते हो, ठीक है ना, कोई टेंशन नहीं है, आप आराम से कर सकते हो। चलो चलो ठीक है, क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपके पास में, व्हीकल। अब देखो व्हीकल क्या होता है। व्हीकल आपके पास में एक कंपोनेंट, मतलब कि देखो ये आपके पास बेस था, अब इस बेस को पेस्ट में बदलने के लिए, जैसे तुम्हारे पास में क्या था बेटा, मैंने आपको बताया था वो व्हाइट वॉशिंग के लिए हम लोग क्या लेके आते थे, लाइम लेके आते थे, या फिर कह सकते हो सफेदी लेके आते थे, फिर उसमें पानी भी तुम लाते थे, तो पानी की तरह पानी वहां पे क्या है, एक व्हीकल का काम कर रहा है। तो सेम ऐसे ही जैसे आपका बेस है ना, बेस के बाद में आपका क्या आ गया, व्हीकल। मतलब कि व्हीकल क्या है, व्हीकल एक ऐसा कंपोनेंट है जो कि उस बेस को पेस्ट में बदल देगा, जो इस सॉलिड सब्सटेंस को, एक सॉलिड मटेरियल को किस में बदल देगा बेटा, यहाँ पे वो आप लोगों का पेस्ट के अंदर बदल देगा। क्या कर देगा, पेस्ट के अंदर आपका बदल देगा। तो व्हीकल जो होगा एक ऐसा कंपोनेंट जो कि बेस को पेस्ट के अंदर बदल देता है, उसे हम लोग व्हीकल कहते हैं। Got it. आगे लिखा है it is also known as the binder और कैरियर। इसको हम लोग बाइंडर या कैरियर भी बोलते हैं। कैरियर क्यों? क्योंकि ये आप लोगों का सॉलिड सब्सटेंस है, उसको पेस्ट के फॉर्म में लेकर के जा रहा है, इसलिए हम उसको कैरियर ले जाने वाला बोलते हैं। ओके, गॉट इट। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट लिखा हुआ है liquid substance which hold the ingredient of paint, मतलब कि ये एक ऐसा लिक्विड पदार्थ होता है, कौन, व्हीकल। व्हीकल एक ऐसा लिक्विड पदार्थ होता है जो कि इंग्रेडिएंट ऑफ द पेंट को, पेंट के सारे के सारे इंग्रेडिएंट को लिक्विड सस्पेंशन में, मतलब कि लिक्विड के रूप में बना के रखता है, तो उसी को हम लोग कहते हैं व्हीकल। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार आता है भाई, ठीक है। पेस्ट का एक बच्चा पूछ रहा है पेस्ट क्या होता है, रंजन कुमार, अरे मेरे प्यारे बच्चे, पेस्ट का मतलब समझ, टूथपेस्ट के बारे में बात नहीं करो, पेस्ट का मतलब है कोई भी एक गाढ़ा तरल पदार्थ जो होता है उसी को पेस्ट कहते हैं बेटा, है ना। कैसे सवाल पूछ रहे हो तुम भी। चलो अब देखो इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं बेटा, जो एग्जाम्पल्स एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है, पूरा चैप्टर ही इंपॉर्टेंट है भाई, यहाँ से बहुत कुछ पूछा जाता है। BMC पूरी इंपॉर्टेंट है वैसे, ठीक है। चलो सबसे पहले देखेंगे बेटा क्या क्या दे रखा है यहाँ पे। सबसे पहले दे रखा है आपको लाइनसीड ऑयल, नाम याद कर लो पहले तो, linseed oil, coconut oil, poppy oil, tung oil, vegetable oil, nut oil, varnish, ठीक है। तो ये सभी क्या है बेटा, these all are the these all are the examples of the vehicle, vehicle के एग्जांपल्स हैं, ठीक है। तो लाइनसीड ऑयल क्या है आपका, मोस्ट पॉपुलर है आपका, मोस्ट पॉपुलर जो आपके पास में व्हीकल के रूप में किया जाने वाला यूज है वो किसका है, लाइनसीड ऑयल का यूज है। और यहाँ पे मैंने बताया आपको ये हमेशा फ्लैक्स सीड, फ्लैक्स एक आपके पास में पेड़ होता है, उसके बीजों से हम इसको प्राप्त करते हैं। देन उसके बाद में है कोकोनट ऑयल, उसके बाद में है पॉपी ऑयल। पॉपी ऑयल जो होता है पेंट को अलग अलग टाइप के रंग देने के लिए, ओपेक रंग देने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद में टंग ऑयल का इस्तेमाल, हालांकि इसके बारे में तुमसे कम पूछेगा लेकिन फिर भी आपको बता रहा हूं मैं, ठीक है। टंग ऑयल जो होता है ये सुपीरियर क्वालिटी का पेंट बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, कौन सा, टंग ऑयल। उसके बाद में वेजिटेबल ऑयल मतलब वानस्पतिक तेल जिसको हम लोग बोलते हैं, नट ऑयल, नट ऑयल जो होता है ऑर्डिनरी पेंट बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो varnish होता है वो भी काफी जगह पर एक व्हीकल का काम करता है। आगे लिखा है ऑयल पेंट्स के अंदर लाइनसीड ऑयल सबसे ज्यादा इस्तेमाल में लिया जाता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम के अंदर आ, आ चुका है, ठीक है। अब तुम कहोगे कि सर इसको याद करने में तो भाई दिक्कत हो जाएगी, इसको याद करने में तो काफी तकलीफ आएगी कि नहीं आएगी, ठीक है। जैसे मैंने आप लोगों को पेंट बताया, जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में, मैं दिखा नहीं रहा तुमको, जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर इंग्रेडिएंट को याद करने का तरीका मैंने क्या बताया था जल्दी से लिख दो एक बार सभी लोग। मैंने इंग्रेडिएंट को याद करने का तरीका बताया ना कि बेस, पेंट, पिगमेंट, ये सब जो थे आपके, बेस हो गया, व्हीकल हो गया, पिगमेंट हो गया, आपका ड्रायर हो गया, इन सभी को याद करने का मैंने एक ट्रिक बताया था। तो वो ट्रिक एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दो, मैं देखना चाह रहा हूं कि आप लोगों को कितना ज्यादा आप लोगों को याद है। जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर लिख दो कि मैंने आप लोगों को क्या बताया था। जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर आ जाना चाहिए भाई, ठीक है। जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर आ जाना चाहिए कि मैंने इसका आप लोगों को क्या बताया था। जल्दी से बता दो भाई, क्या बताया था हमने आप लोगों को इसके बारे में, क्या बताया था। डेलीगेट कलर का मतलब है बेटा जो गहरे और मटमैले कलर होते हैं उनको डेलीगेट कलर कहते हैं, ठीक है ना, पेंट के अंदर। चलिए जल्दी से बता दें एक बार, जल्दी से बता दो भाई क्या बताया था मैंने आप लोगों को इसके बारे में। दादा का टीवी देखकर बीपी इंक्रीज हो गया, कर गया, हाँ बिल्कुल, दादा का टीवी देख के बीपी बढ़ गया, हाँ बिल्कुल सही बात है। इंक्रीज लिखोगे, हाँ सही है एकदम, वेरी नाइस भाई, बहुत बढ़िया, ये हुई ना बात। दादा का टीवी देख करके बीपी इंक्रीज हो गया, दादा का टीवी देख के बीपी इंक्रीज हो गया। अब तो भूलोगे तो नहीं, अब अब तो नहीं भूलोगे इस बात को। दादा का टीवी देखकर बीपी इंक्रीज हो गया, वेरी नाइस भाई।
मस्त है ट्रिक, बढ़िया है। एक याद कराई थी सलीम, एक याद कराई थी लॉस में है एम्स, एक याद कराया था एलएसएम कि साउंडनेस, साउंडनेस जो होता है वो किस किस के कारण से होता है। तो साउंडनेस होता है किस कारण से, लाइम, सल्फर और मैग्नीशिया। तो वहां पे एलएसएम कॉन्सेप्ट आपको एलएसएम ट्रिक बताई थी, बताई थी कि नहीं बताई थी। फिर एलाइट, बेलाइट, स्लाइट, फ्लैट को याद करने का तरीका बताया था कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सा है आपका, C three S. C three S को सबसे एकदम सर्वोपरि ए ग्रेड दे दो, ए से एलाइट याद हो गया। उसके बाद दूसरा सबसे मेन कंपोनेंट कौन सा, C two S. C two S को बी ग्रेड दे दो, मतलब बेलाइट दे दो। उसके बाद में सी फोर एफ में एफ से याद हो जाएगा फ्लाइट, बच्चा कुछ जाएगा सी थ्री ए, सी थ्री ए क्या हो गया, स्लाइट हो गया। ये चीजें याद करने का ट्रिक बताए थे बेटा। तो कितना मस्त चीजें आप लोगों को बता चुके हैं भाई। तो मतलब कि जबरदस्त चीजें हैं, आप लोग थोड़ा सा भी ध्यान दे दोगे ना, मतलब फोड़ के आ जाओगे एग्जाम के अंदर, ठीक है बच्चे। चलो तो ये वाली बात बेटा सबको समझ में आ गई कि भाई साहब दादा का टीवी देख करके बीपी इंक्रीज हो गया। ओके वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। अब भूलोगे तो नहीं आप इन चीजों को जितनी भी आप लोगों को ट्रिक बताएंगे। चलो अब हमने ये भी समझ लिया कि सर बेस क्या होता है। बेस के एग्जाम्पल देखो, चार एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला आ, लकड़ी के ऊपर व्हाइट लेड और लोहे के ऊपर या आयरन सरफेस पर रेड लेड। लकड़ी के जो आपके पास में प्राइम कोटिंग होती है उसके ऊपर एल्यूमिनियम पाउडर, और जो आपके पास आयरन सरफेस है उसके प्राइमर के लिए हम लोग रेड ऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं। ये चार क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देन उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट पे आ गए हम लोग व्हीकल। व्हीकल क्या है, जो बेस को पेंट में, बेस को पेस्ट में बदलेगा वही आपका क्या है बेटा, व्हीकल है। और व्हीकल या फिर कई एग्जाम में बेटा ये डेफिनेशन लिखी आती है कि एक ऐसा लिक्विड सब्सटेंस जो कि पूरे के पूरे पेंट के इंग्रेडिएंट को एक लिक्विड सस्पेंशन में बना करके रखता है, उसे हम लोग कहते हैं व्हीकल। क्या कहते हैं उसे हम लोग, व्हीकल कहते हैं, ठीक है। अब यहां पर बेटा एक मैंने आपको एग्जांपल बताया कि लाइन सीड ऑयल है, पॉपी ऑयल है आप लोगों का, कोकोनट ऑयल है, वेजिटेबल ऑयल है, नट ऑयल है आप लोगों का, टंग ऑयल है। इसके अलावा आपका यहाँ पे मैंने बता रखा है कि ऑयल पेंट के अंदर जनरली हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, लाइन सीड ऑयल का इस्तेमाल करते हैं। अब क्यों ना हम लोग इसकी भी एक ट्रिक समझ लें, क्यों ना इसकी भी एक ट्रिक समझ लें। कौन कौन चाहता है अभी कमेंट बॉक्स में एकदम दिल विल सब बना दो। अगर किसी को चाहिए कि सर बता दो इसकी भी एक ट्रिक बता दो, तो कमेंट बॉक्स में एकदम दिल आ जाना चाहिए जल्दी से। कमेंट बॉक्स के अंदर एकदम दिल आ जाना चाहिए, जल्दी से दिल आ जाना चाहिए कमेंट बॉक्स के अंदर। मैं अभी आप लोगों को इसकी भी ट्रिक बता देता हूं। चल चलिए जल्दी से जितने बच्चे बता देंगे दिल एकदम बता देंगे, और उनको तुरंत मैं आप लोगों को क्या बताऊंगा, इसकी एक ट्रिक बता दूंगा, ठीक है ना, जिसको आप कभी भी नहीं भूलोगे। जल्दी से चलिए कमेंट बॉक्स में एकदम दिल आ जाना चाहिए, अभी बताते हैं बढ़िया तरीके से। चलिए हाँ, ये पुराने वाले बच्चे हैं हमारे, चलो ये हमारे पुराने वाले बच्चे हैं जो अभी यहाँ पे क्लास में बोल रहे हैं। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। देखो बेटा ये रहा ये रहा बेटा ट्रिक, ट्रिक देख लो, आ जाओ। क्या है बेटा, प्रिया ने एल एन टी ज्वाइन किया। क्या कह रहा हूं मैं, प्रिया ने एल एन टी ज्वाइन किया। याद हो गया बच्चे, हो गया याद सभी को, हो गया याद सभी को, कोई दिक्कत किसी को, कोई दिक्कत नहीं होगी किसी को। चलो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया भाई, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। चलो प्रिया का, प्रिया ने एल एन टी ज्वाइन किया, तो पी का मतलब हो गया बच्चे क्या, पी का मतलब हो गया पॉपी ऑयल। क्या हो गया, पी का मतलब हो गया बेटा पॉपी ऑयल। उसके बाद में एल का मतलब हो गया बेटा लाइनसीड ऑयल। क्या हो गया, लाइनसीड ऑयल। एन का मतलब हो गया बेटा नट ऑयल। क्या हो गया, नट ऑयल। टी का मतलब हो गया बेटा आपका टंग ऑयल। क्या हो गया, टंग ऑयल हो गया। टी का मतलब क्या हो गया, टंग ऑयल। तो ये आपको याद रखने के तरीके हैं बेटा, बहुत आसानी से याद हो जाएगा, याद हो जाएगा, ठीक है ना। प्रिया ने एल एन टी ज्वाइन किया। अब कमेंट बॉक्स के अंदर बेटा एक बच्चा कह रहा है मीना कौश, कौशल, बेटा देखो मैंने आप लोगों को एक बात बोली थी और बड़ी ईमानदारी से बोली थी, ठीक है। मैंने एक बात बोली थी बच्चे और बड़ी ईमानदारी से बोली थी। मैं कभी भी कभी भी बेटा आज तक ना मेरी एनर्जी कभी तुम्हें कम लगेगी क्लास के अंदर, और ना ही मैं कभी भी कोई बेईमानी करता हूं क्लास के अंदर। बहुत ईमानदारी से पढ़ाता हूं, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाता हूं। कभी भी इन चीज़ों के बारे में सोचता नहीं कि अब कम बच्चे हैं तो कम तरीके से कंटेंट दे दूं, ऐसा नहीं करता। तो एक चीज़ मैंने बोली थी कि बेटा अगर ये बच्चे पहले दिन 130 बच्चे देख रहे थे, आज क्लास के अंदर 82 बच्चे हैं, है ना, लगभग लगभग 100 के आसपास बच्चे रहे। मैंने बोला था अगर 130 से चौथे दिन आते आते अगर 170 हो रहे हैं, मेरे पढ़ाने में कोई कमी लग रही हो तो आप मुझे बताओ। अगर ये बच्चे 130 से 170 भी हो जाते हैं ना, मैं गारंटी दे रहा हूं आप लोगों के लिए फुल लेंथ एम एमसीक्यू जो आपके पास में है वो मैं लेके आता, आप लोगों के लिए लेके आता। अब मुझे क्या करना पड़ रहा है पता है, आप लोगों को जगाना पड़ रहा है सुबह सुबह कि बेटा क्लास है आ जाओ क्लास के अंदर, ये करना पड़ रहा है बेटा मुझे। और जब ये करने की नौबत आ जाए ना तो ये समझ लो कि आप लोग सीरियस हो ही नहीं। और उसके बाद भी मैंने आज एक मैसेज लिखा ग्रुप के अंदर कि ये चैप्टर आपका 2 से 3 नंबर दिलाएगा गारंटी के साथ एग्जाम के अंदर, और 2 घंटे के अंदर दिमाग में छाप दूंगा इसको, लेकिन सुना ही नहीं किसी ने। और यही आप लोगों की मूर्खता है, यही आप लोगों की मूर्खता है कि जो बच्चे यहाँ पे बैठे हैं ना वो थोड़े सीरियस हैं, लेकिन जो बच्चे नहीं ज्वाइन कर रहे हैं, पहले दिन किया बाद में पता नहीं देखेंगे नहीं देखेंगे इस वीडियो को, ज्वाइन करना है नहीं करना उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वो सिर्फ नोट्स बनाने में लगे पड़े हैं। बेटा आप लोगों का समय निकल जाएगा, पता भी नहीं चलेगा आपको, ठीक है। तो ऐसा होता ना, मैं गारंटी के साथ में आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट करवाता इस जगह पे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा, प्रिया ने एल एन टी ज्वाइन किया, सबको याद हो गया होगा, अब तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये किसके एग्जांपल है बेटा, व्हीकल के। ट्रिक टू रिमेंबर, प्रिया ने एल एन टी ज्वाइन किया, poppy oil, linseed oil, nut oil, tung oil, सारे के सारे याद कर लो, दिमाग में छाप लो इन चीजों को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, दैट इज द थिनर या फिर आपका सॉल्वेंट। क्या है बेटा, थिनर या फिर आपका सॉल्वेंट। अब देखो अब देखो एक बार ध्यान से, लिखा हुआ है this is a oil used for make the thin layer of the paint increase the spread. मतलब क्या होता है, अब देखो तुमने क्या किया, पहले तो पेंट को पेस्ट में, मतलब बेस को पहले तुमने पेस्ट में बदल दिया। पहले बेस था, एक सॉलिड सब्सटेंस था, अब तुमने उस बेस को ना पेस्ट में बदल दिया। पेस्ट मतलब एक गाढ़े तरल पदार्थ में बदल दिया। अब देखो उस गाढ़े पेंट को तुमने देखा होगा कई बार तुम घर पे अपने पे पेंट लेके आए, मान लो, ठीक है, तुमने घर पे खरीद के बेटा क्या लेके आए, पेंट तुम खरीद के लेके आए। अब उस पेंट को तुमने क्या, एक बॉक्स के अंदर आता है, डब्बे के अंदर, तुम देखते होगे ना, एक डब्बे के अंदर आता है। अब उस डब्बे के अंदर वो पेंट आता है, पेंट को तुमने लिया और तुमने लगाना चालू कर दिया, तो क्या होगा बेटा, दीवार के एक छोटे से कोने में वही पेंट खत्म हो जाए। कोई पानी वानी, लाइनसीड ऑयल वायल कुछ नहीं, मतलब तारपीन का तेल वगैरह मिलाते हो ना घर पे लाके, तुमने कुछ भी नहीं मिलाया, डायरेक्ट उठाया और लगाना चालू कर दिया। कितनी जगह पे लग पाएगा बेटा, एक कोने में खत्म हो जाएगा पूरा पूरा वो एक लीटर दो लीटर पेंट का डब्बा पूरा। जबकि वही एक दो लीटर पेंट जब हम घर पे लेके आते हैं, उसमें हम लोग तारपीन का तेल मिलाते हैं, पानी मिलाते हैं, पूरे कमरे में वो आपका पेंट कर देता है। इसका मतलब उसका स्प्रेड, मतलब उसका जो कवरेज एरिया है ना, वो कवरेज एरिया आपका बढ़ा देता है। कौन बढ़ाता है बेटा, थिनर या सॉल्वेंट बढ़ाता है। थिनर नाम से पता चल रहा है, जो पतला कर देगा पेंट की लेयर को, उसे हम लोग क्या कहेंगे, थिनर कहेंगे। तो यहां पे लिखा हुआ है this is oil, this is the oil, ये एक ऑयल होता है जो कि पेंट की लेयर को पतला कर देता है। <clears throat> क्या होता है, ये एक थिनर, मतलब ये एक आप एक तरीके का एक ऑयल होता है जो कि पेंट की लेयर को पतला कर देता है और जो स्प्रेड मतलब फैलाव को बढ़ा देता है, ये फैला देता है चीजों को, ठीक है ना। आगे लिखा हुआ है turpentine oil is used extensively. Turpentine oil जो होता है तारपीन का जो तेल होता है, टर्पेंटाइन ऑयल का मतलब क्या होता है बच्चे, टर्पेंटाइन ऑयल का मतलब होता है तारपीन का तेल। क्या होता है, टर्पेंटाइन ऑयल का मतलब होता है बच्चे तारपीन का तेल। तो तारपीन का जो तेल होता है इसका इस्तेमाल हम लोग सबसे ज्यादा एक्सटेंसिवली का मतलब है सबसे ज्यादा इसलिए यूज करते हैं क्योंकि इसकी सॉल्वेंट पावर ज्यादा होती है, मतलब ये पेंट को ज्यादा बारीक पतली लेयर्स में बना पाता है। और इसकी एक्सीलेंट फ्लैटरिंग, फ्लैटरिंग का मतलब होता है ये बहुत ही आसानी से सरफेस पर फैल जाता है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट लिखा हुआ है सॉरी एक्सीलेंट फ्लैटनिंग प्रॉपर्टी और आइडियल रेट ऑफ इवेपोरेशन। और इसमें ना इवेपोरेशन की रेट कम होती है सॉइल के अंदर, ऐसा नहीं पेंट के अंदर मिलाया तो उड़ रहा है। अब पेंट के इवेपोरेशन की वजह से होगा क्या, पेंट के इवेपोरेशन की वजह से पेंट पर दरारें पड़ जाएंगी, ठीक है। सर वाटर भी क्या थिनर है क्या? हाँ बेटा, कई जगह पे वाटर थिनर की तरह यूज किया जाता है। इवन आजकल तो जो आपके घरों में आप पेंट लेके आते हो, आपके पास में जो ऑयल पेंट्स होते हैं उनमें तो हम लोग पेंट का ही इस्तेमाल ज्यादातर करते हैं, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे क्या लिखा है मैंने, एग्जाम्पल के तौर पे देखें एक बार ध्यान से, लिखा हुआ है टर्पेंटाइन ऑयल, उसके बाद में लिखा हुआ है आपका स्प्रिट, फिर लिखा हुआ है आपका नेफ्था, और फिर उसके बाद लिखा हुआ है आपका पेट्रोलियम ईटीसी, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है बेटा, टर्पेंटाइन। एक बच्चा बार बार पूछ रहा है कि सर रिवीजन का कोई बेस्ट तरीका बता दीजिए, 20 दिन के बाद में मेन एग्जाम है। मुझे पहले इतना बताओ, आपने बेटा पूरा पढ़ लिया है, पूरा पढ़ लिया जितना एक आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए जरूरी है, अगर आपने पूरा पढ़ लिया है तो मुझे नहीं लगता कि आपको मुझसे पूछने की कोई जरूरत है, ठीक है, क्योंकि आपको खुद पता होना चाहिए कि आपको क्या पढ़ना है। बेटा शॉर्ट नोट बनाए होंगे तैयारी के टाइम पे, तो इन शॉर्ट नोट को रिवाइज करो, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, जितना हो सकता है उतने क्वेश्चन प्रैक्टिस लगाओ, मॉक टेस्ट के ऊपर ध्यान दो, ठीक है। और रिवीजन की बात ऐसी है कि नंबर ऑफ द क्वेश्चन, जो भी वेटेज जिन सब्जेक्ट का ज्यादा है उनके ऊपर ज्यादा रिवाइज करो, जिनका कम है उनको थोड़ा कम रिवाइज करो, ठीक है। या तो तुम यहीं पढ़ तो तुम लिया, यही एक तरीका होता है, ठीक है। कोई मैं कोई बहुत कोई खतरनाक तरीका तो बता नहीं दूंगा बेटा, ओवरऑल तो आपको क्या करना है, चीजों को बस थोड़ा सा फास्ट वे में पढ़ना है और कुछ नहीं है तरीका, ठीक है। चलो, तो मैंने क्या बताया बेटा, यहाँ पे इसके एग्जाम्पल है turpentine oil, spirit, naphtha, petroleum, ETC, ये सभी क्या है बेटा इसके एग्जांपल्स हैं। नेक्स्ट आपका आया फिलर और द एक्सटेंडर या एडल्ट्रेंट्स, फिलर, एक्सटेंडर या एडल्ट्रेंट्स। तो इसमें लिखा हुआ है it increase the volume of the paint. अब ये क्या करता है, ये पेंट के वॉल्यूम को बढ़ाता है, समझ में इस बात को, ये क्या करता है, ये पेंट के वॉल्यूम को बढ़ाता है और ये कॉस्ट को डिक्रीज करता है। क्या कह रहा हूं मैं, पेंट के वॉल्यूम को बढ़ाता है और कॉस्ट को डिक्रीज करता है, नीचे की तरफ ले जाता है। लास्ट में लिखा हुआ है these components never react with any component of paint. ये जो आपके पास में, ये जो आपके पास में कंपोनेंट होते हैं, ये कभी भी पेंट के किसी भी कंपोनेंट के साथ में रिएक्ट नहीं करते हैं। ओके, नेक्स्ट लिखा हुआ है इस जगह पे maximum volume of extended filler in paint is 25%। मतलब कि किसी भी एक पेंट के अंदर जो आपके पास मैक्सिमम परसेंटेज होता है थिनर का, सॉरी फिलर का या एक्सटेंडर का, वो 25% हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। क्लियर हो गया। और नेक्स्ट लिखा हुआ है इसके कुछ एग्जाम्पल बेटा, ये इसके एग्जाम्पल ना समझ लो रेयर हैं, बहुत कम लोग बताते हैं, फिर भी हम आपको सारी चीजें बताएंगे। जैसे हमने आपको यहाँ पे बताया turpentine oil, spirit, naphtha, petroleum, वहां पे आपको बताया poppy oil, tung oil, one coconut oil, vegetable oil, और इसके अलावा कौन सा था आपके पास में नट ऑयल, ये सारे मैंने आपको बता दिए थे, है ना। और साथ में आपका लाइन सीड ऑयल था। सेम ऐसी बेटा यहाँ पे जब आप देखोगे, यहाँ पे मैंने सारे एग्जाम्पल बता दिए। अब फिलर या एक्सटेंडर क्या कर रहा है, देखो कंफ्यूज मत होना। पहला था आपके पास में कौन सा, बेस, सॉलिड सब्सटेंस जो कि मेन बॉडी है किसकी, पेंट की, उसी से मेनली पेंट बन रहा है। दूसरा आपके पास में सॉल्वेंट, सॉल्वेंट क्या करता है, पेंट को, बेस को पे, पेस्ट में चेंज करता है। तीसरा है आपके पास में थिनर या सॉल्वेंट, ये क्या करता है, पेंट की लेयर को पतला लगता है, पतला करता है और उसको फैलाव को बढ़ाता है, पेंट के फैलाव को। चौथा है फिलर या एक्सटेंडर, ये क्या करता है, ये वॉल्यूम को बढ़ा। अब तुम सोचोगे सर वॉल्यूम को बढ़ा रहे तो पतला हो रहा होगा, नहीं ऐसा नहीं है।
वॉल्यूम को बढ़ा रहा है, इसका मतलब उस पेंट की खपत को कम कर रहा है, पेंट का कंजप्शन कम कर रहा है, ठीक है। तो 25% से ज्यादा मात्रा में नहीं होता, लगभग 25% मात्रा में हम इसको पेंट के अंदर मिला सकते हैं ताकि पेंट का वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो वो हमारे लिए कैसा होगा, सस्ता पड़ेगा मटेरियल, कॉस्ट इफेक्टिव होता है, कॉस्ट को रिड्यूस करता है। गॉट इट। एग्जाम्पल है बेटा barium hydrate, barium sulphate, calcium carbonate, magnesium silicate, silica, ये सभी बेटा क्या है इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास में दैट इज द ड्रायर. क्या है एग्जाम्पल इसका? ड्रायर एग्जाम्पल, सॉरी ड्रायर आपका नेक्स्ट कंपोनेंट है। ड्रायर में देखेंगे क्या लिखा हुआ है, it is use for early drying of paint. ये पेंट के अर्ली ड्राइंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मतलब जैसे पेंट ना आपने इस्तेमाल कर लिया किसी एक सरफेस के ऊपर, अब पेंट को आपने किसी सरफेस के ऊपर इस्तेमाल किया तो वहां पर उस पेंट को कितनी जल्दी सूखना चाहिए। हम चाहते थे ये ना कि जल्दी से सूखे और साथ ही साथ अपना प्रॉपर रंग दिखे भी, ठीक है। ऐसा ना हो कि पेंट से पहले कुछ अलग चीज दिख रही थी, हम जब उसको कैटलॉग में सेलेक्ट किया और बाद में कुछ अलग ही कलर दिख रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो जल्दी पेंट को थोड़ा सा अर्ली सुखाने के लिए, जल्दी सुखाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ड्रायर मिलाते हैं उसमें, ताकि पेंट ऐसा नहीं कि दो दिन लगा रहा है सूखने में, पेंट आपका कुछ घंटों के अंदर ही एकदम सूख करके तैयार हो जाता है। इस तरीके को, इस तरीके का पेंट बनाने के लिए ड्रायर का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। साथ के साथ ये क्या करता है, ये पेंट की इम्परमेबिलिटी ऑफ द पेंट को बढ़ाता है। इम्परमेबिलिटी का मतलब है पेंट आपका आर पार तो नहीं दिख रहा, पीछे की जैसे दीवार है कोई डार्क कलर की थी, उस पर आपने लाइट कलर का पेंट किया, तो उस लाइट कलर का पेंट जो है उसके अंदर से पीछे का जो बैकग्राउंड है वो झांक तो नहीं रहा, उसका मतलब होता है परमेबिलिटी। तो उसकी इम्परमेबिलिटी को भी बढ़ाने का काम किसका, आपका पेंट का, ड्रायर का काम है। नेक्स्ट है जो ड्रायर का वॉल्यूम है भाई, वो ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में काफी बार आता है कि ये आपके पास कभी भी 10% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। Total volume of the paint जो है आपके पास में, total volume of the paint का मतलब पेंट का जो टोटल वॉल्यूम है कभी भी उसके 10% से ज्यादा आपके पास ड्रायर का वॉल्यूम नहीं होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना। Next is the excess dryer is harmful. अगर आपने ज्यादा मात्रा में ड्रायर को मिला रहे हो तो वो एक तरीके का हार्मफुल है, बिकॉज ये पेंट की इलास्टिसिटी को डिक्रीज करता है और साथ ही साथ फ्लैकिंग करता है। फ्लैकिंग क्या होता है इसके बारे में आपको आगे डिस्कशन करूंगा कि what is the meaning of the flaking. अभी फिलहाल इसको आप ध्यान रखो कि ये क्या करता है बेटा, फ्लैकिंग दिखाता है पेंट के अंदर, फ्लैकिंग डिफेक्ट है ये आपका पेंट का, पेंट के अंदर फ्लैकिंग डिफेक्ट को क्रिएट कर देता है। एग्जाम्पल्स की बात करेंगे तो लिथार्ज या ऑक्सीडाइज लेड और पीबीओ भी इसको बोलते हैं, लेड एसिटेट, रेड लेड या पीवी थ्री ओ फोर भी इसको हम लोग यूज कर सकते हैं, और manganese, manganese dioxide, cobalt, zinc and the lead chromate, ये सभी इसके एग्जाम्पल है। ये भी बेटा ऐसे एग्जाम्पल हैं जो हर कोई नहीं बताएगा, ना ही आपको हर जगह पे मिलेंगे, तो यहाँ पे मैंने आपको मेंशन कर दिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जिसका नाम है पिगमेंट। क्या नाम है बेटा इसका? नाम है पिगमेंट, ठीक है ना। थोड़ा एनर्जी सी दिखाते रहा करो चैट बॉक्स के अंदर, ताकि मुझे भी आइडिया लगता रहे कि आप लोग क्या पढ़ रहे हैं, किस तरीके से पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो मैंने क्या बताया आपको, नेक्स्ट इज द पिगमेंट. अब देखो पिगमेंट में क्या होता है, पिगमेंट का काम दो है। पहला काम है पिगमेंट का जो कलर प्रोवाइड कराना तो है ही, पेंट को कलर प्रोवाइड कराने का काम किसका है बेटा, पिगमेंट का। लेकिन जो आपके पास में पेंटेड सरफेस है, उस पेंटेड सरफेस को या तो दो दो चीजें बोल सकते हो। आपने देखा होगा एक चीज, आप लोग मुझे बताना कमेंट बॉक्स के अंदर कि मैं सही कह रहा हूं कि नहीं कह रहा। पहले के जमाने में क्या हुआ करता था, पहले के जमाने में जब हम लोग पेंट करते थे ना, पहले के जमाने मतलब कुछ साल पहले ही पेंट जब किया करते थे ना, तो पेंट का जो ब्रश होती थी ना, उस ब्रश के निशान बन जाते थे। बताओ एक बार जल्दी से मुझे, सही कह रहा हूं कि नहीं कह रहा। मतलब कोई पहले क्या होता था, ब्रश के निशानों को कम से कम देखें, इस चीज के लिए क्या किया जाता था, एक बढ़िया पेंटर को बुलाया जाता था और वो जाके हमारे घरों में पेंट करता था। लेकिन आजकल क्या हो गया है, आजकल आप खुद भी क्या कर सकते हो, पेंट उठाया और आपने लगा दिया दीवार पे, बड़े आसानी से कर सकते हो। तो ऐसा होता था कि नहीं होता था कि पहले पहले क्या होता था, पेंट की जो ब्रश होती थी ना, उसके निशान आपके पेंट के दीवार, जिस दीवार पे आप पेंट कर रहे हो, अगर आपने उल्टा सीधा किया है ना, तो वो दिखते थे उल्टे सीधे निशान, ठीक है ना, ऐसा होता था। तो उस चीज को हम लोग बोलते थे फॉल्टी वर्कमैनशिप या फिर इम्परफेक्शन। क्या बोलते थे उसको, इम्परफेक्शन उसको हम लोग बोला करते थे, है ना। कनेक्ट कर पा रहे हो आप लोग, बड़े आसानी से समझ में आती है मेरी लैंग्वेज या मेरा जो पढ़ाना होता है, ठीक है। चलो, तो मैंने क्या बोला आप लोगों को, these are used to hide the surface imperfection. Surface का जो इम्परफेक्शन है, सरफेस पर जो आपके निशान बन गए ब्रश वगैरह के, उनको बचाने के लिए या उनको छुपाने के लिए हम लोग पिगमेंट का इस्तेमाल करते हैं। और ये साथ के साथ डिजायर्ड कलर भी प्रोवाइड कराता है। तो दो काम हुए, पहला तो जो आप जो आपने पेंट किया, जो आपने खुद ने ही पेंट कर लिया ब्रश से, तो उस इम्परफेक्शन को, आजकल तुमने देखा आजकल जो पेंट आते हैं ना, उनको उल्टा सीधा टेढ़ा मेढ़ा ब्रश से, रोलर से, किसी चीज से कर दो, कोई निशान दिखता है क्या दीवार पे? नहीं दिखता। एकदम मेरे सामने एक दीवार बनी हुई है, इस पे कोई ऐसा निशान नहीं है इम्परफेक्शन का, एकदम परफेक्टली आपके पास में क्या है, कलर्ड वॉल है। आपके घरों में भी आजकल ऐसा ही होता होगा, ठीक है। तो उस इम्परफेक्शन, सरफेस की इम्परफेक्शन को छुपाने के लिए और साथ के साथ डिजायर्ड कलर प्रोवाइड कराने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पिगमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। अब ये जो आपके पिगमेंट्स हैं, इनको, ये आपके नेचुरल भी हो सकते हैं और ये आपके आर्टिफिशियल भी हो सकते हैं। तो नेचुरल पिगमेंट्स आपके पास क्या क्या है, ग्रेफाइट है, लाइमस्टोन, पुट्टी। पुट्टी क्या होता है, देखो पुट्टी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। चॉक पाउडर और लाइनसीड ऑयल से रन करके क्या मिलती है बेटा, पुट्टी बनती है। क्या कह रहा हूं, चॉक पाउडर और लाइनसीड ऑयल से मिलकर के पुट्टी बनती है। ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है बेटा। तो एक बार कमेंट बॉक्स में सभी लोग लिखेंगे, सभी लोग क्या लिखेंगे, लिखेंगे sir chalk powder plus linseed oil equals to putty. Comment box में तुरंत आ जाना चाहिए, chalk powder plus linseed oil equals to putty. जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो।
अच्छा एक और चीज बता देता हूं, एक और चीज, एक और होती है, एक होती है बेटा, ये तो आपके पास में वॉल पुट्टी, कौन सी है बेटा, ये तो आपके पास में वॉल पुट्टी। एक होती है बेटा लाइम पुट्टी, क्या होती है, एक होती है लाइम पुट्टी। तो ये कैसे बनती है, ये बनती है लाइम प्लस वाटर से, लाइम प्लस वाटर से ये बनती है लाइम पुट्टी आपकी। जल्दी से बताएंगे बेटा, आपके पास सबसे पहले लिखेंगे कमेंट बॉक्स के अंदर, क्या लिखेंगे सर, लिखेंगे chalk powder plus linseed oil equals to wall putty या पुट्टी। जल्दी से कमेंट बॉक्स बेटा, ऐसे ही याद होता है, chalk powder plus linseed oil equals to wall putty या पुट्टी एक ही बात है, वॉल पुट्टी या पुट्टी एक ही बात है, chalk powder plus linseed oil equals to wall putty, ठीक है। और एक तो एक क्वेश्चन याद हुआ, दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है लाइम पुट्टी क्या होती है, तो लाइम और पानी को मिला दो तो लाइम पुट्टी बन जाती है, ठीक है ना, लाइम और पानी को मिला दोगे तो लाइम पुट्टी आपकी बनके तैयार हो जाएगी। बात आई समझ में? जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे, सभी को समझ में आ गया यहां तक। चलिए आगे एक चीज लिखी हुई है बेटा कि पुट्टी है लाइम पाउडर और सॉरी चॉक पाउडर और लाइमसीड ऑयल से पुट्टी बनी। अब आगे एक चीज लिखी हुई है कि एक बिंगम फ्लूइड होता है, कोई नहीं बताएगा बेटा तुमको, कहीं जीवन में नहीं सुनने को मिलेगा, ठीक है ना, कहीं जीवन में सुनने को नहीं मिलेगा कि ये आपका एक बिंगम फ्लूइड होता है। कोई मुझे कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे आप लोग कि बिंगम फ्लूइड क्या होता है, जल्दी से बताएंगे कमेंट बॉक्स में what is the meaning of the Bingham fluid, और इसके एग्जाम्पल बता दो, बिंगम फ्लूइड होता क्या है और बिंगम फ्लूइड के एग्जाम्पल्स एक बार कमेंट बॉक्स में आप लोग बता दीजिए। बिंगम फ्लूइड क्या होता है और बिंगम फ्लूइड के क्या एग्जाम्पल्स होते हैं, एक बार आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बता दीजिए, ठीक है ना। चलिए चलो जल्दी से एक बार बता दो, जरा पानी पी लिया जाए और कमेंट बॉक्स में आंसर आ जाना चाहिए। What is the Bingham fluid?
तक आओगे? तक आओगे?
हाँ जी बता दें एक बार बिंगम फ्लूइड क्या है। फ्लूइड में पढ़े थे सर, हाँ बेटा फ्लूइड में पढ़े थे, वही तो पूछ रहा हूँ। ब्लड और टूथपेस्ट, ब्लड होता है क्या? ब्लड तो गलत बता रहे हो बेटा तुम, टूथपेस्ट जरूर हो सकता है। पीओपी को पुट्टी बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते। पीओपी को पुट्टी अलग होती है, पुट्टी अलग होती है, पीओपी अलग होता है। पेस्ट सब्सटेंस, पीओपी को पुट्टी बोल सकते हैं। Some shear stress applied to fluid flow, very nice Ankit, बिल्कुल सही लिखा भाई आपने, very nice, no idea toothpaste. भाई तुमने क्या पढ़ा था फ्लूइड के अंदर? सुनो बेटा, पहले तो इस तरीके के लिए पहले तो इस चैनल को ज्वाइन कर लो आप लोग, ठीक है।
और उसके बाद में सुनो बिंगम फ्लूइड क्या होता है। बिंगम फ्लूइड ऐसा फ्लूइड होता है बेटा जिसको फ्लो करवाने के लिए हमें इनिशियल स्ट्रेस तो देना ही पड़ता है। हमें किसी भी फ्लूइड को अगर फ्लो करवाना है तो हमें उसको इनिशियल स्ट्रेस तो देना ही पड़ेगा। जैसे कि कोई भी टूथपेस्ट हो सकता है, कोई भी एक क्रीम हो सकती है, आपका फेस वॉश हो सकता है, इस तरीके का। मतलब इसको फ्लो करवाने के लिए हमें इनिशियल स्ट्रेस तो देना ही पड़ेगा। बात आ रही है समझ में कि नहीं आ रही? इसलिए हम लोग यहाँ पर ये जो आपका बिंगम फ्लूइड की कैटेगरी में टूथपेस्ट वगैरह पेस्ट वगैरह आते हैं, वैसे ही आपके पास में पुट्टी पेस्ट होता है। पेस्ट के बारे में बात करूँ मैं ना, तो जो पुट्टी होती है आपकी वो भी एक बिंगम फ्लूइड की तरह बिहेव करती है। इसको एक इनिशियल स्ट्रेस की जरूरत होती है फ्लो करने के लिए, ठीक है। ये सब आपको याद रहेगा। आगे बात कर लेते हैं पिगमेंट। ये तो था आपका नेचुरल पिगमेंट के बारे में। अब है आपका आर्टिफिशियल पिगमेंट। देखो बेटा आर्टिफिशियल पिगमेंट क्या है आपके पास, कलर की बात करूंगा और एक तरफ पिगमेंट के बारे में। तो यहां पे लिखा हुआ है blue colour, brown, red, green, black, yellow और व्हाइट। देखो बेटा अगर आप लोगों को ब्लू कलर चाहिए पेंट का तो हम लोग वहां पे इंडिगो या पर्शियन ब्लू कलर मिलाते हैं। पर्शियन ब्लू कलर से क्या आ जाएगा आपका ब्लू कलर आ जाएगा, मतलब पर्शियन ब्लू या इंडिगो से आपका ब्लू कलर आ जाएगा। बर्न्ट अंबर या बर्न्ट साइना से आपका ब्राउन कलर आ जाएगा। रेड लेड और वर्मिलिन से आपका red colour, sorry red red lead और वर्मिलिन से आपका रेड कलर आ जाएगा। कॉपर सल्फेट और क्रोमियम से आपका ग्रीन कलर, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आ चुका है भाई, और क्रोमियम वाला भी। दूसरा है ग्रेफाइट, हाँ सॉस भी आपका हो सकता है बेटा, सॉस भी सही, सॉस भी सही बात है ना। नेक्स्ट है ग्रेफाइट या लैंप ब्लैक से आपका ब्लैक कलर आएगा, क्रोम येलो से आपका येलो कलर और जिंक ऑक्साइड से आपका व्हाइट कलर यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। क्लियर समझ में आ गया बेटा, कितना सिंपल था याद करना, बट आप लोग याद कर लेना भाई इन चीजों को, दो तीन बार प्रैक्टिस करना, आपके दिमाग में उतर जाएंगी ये चीजें, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अब यहाँ पे देखो कितना सिंपल सी एक चीज लिखी हुई है, मैंने लिखा है यहाँ पे the characteristics of an ideal paint. एक आइडियल पेंट के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, आइडियल पेंट, एक आदर्श पेंट किसको माना जाएगा। देखो क्या लिखा है, द रिक्वायरमेंट्स आर मतलब एक अच्छे पेंट की क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं, ठीक है। क्या बोला हूं मैं कि एक अच्छे पेंट की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं। पहला लिखा हुआ है द रिक्वायरमेंट्स आर, रिक्वायरमेंट क्या क्या है, uniform spread as a thin film, कि पेंट पेंट जो है आपका वो एक थिन फिल्म की तरह एकदम बढ़िया से पतली लेयर के रूप में स्प्रेड करना चाहिए। दूसरा है हाई कवरेज, ज्यादा एरिया को कवर करना चाहिए। तीसरा है एक गुड वर्केबिलिटी, उसकी एक अच्छा मतलब उसके साथ काम करना आसान हो, अच्छे तरीके से काम हो जाए उसके साथ, ड्यूरेबिलिटी अच्छी हो, लंबे समय तक चलने वाला पेंट हो। देन उसके बाद sufficient elasticity to remain the unaffected by the expansion और कंट्रैक्शन। अगर वो कैसा होगा आपके पास में इलास्टिक नेचर का होगा, सफिशिएंट इलास्टिक नेचर का होगा, तो पेंट जब कर दिया जाएगा तो उसमें कॉन्ट्रैक्शन या एक्सपेंशन नहीं होगा, जिसके कारण से वहां पे श्रिंकेज वगैरह नहीं आएंगे। नेक्स्ट है आपके पास में वेदरिंग एक्शंस जो होते हैं एटमॉस्फेयर के, उनके खिलाफ विरोध उत्पन्न करना चाहिए, उनकी वजह से आपका क्या नहीं होना चाहिए, आप लोगों का कभी भी ये पेंट आपका बिगड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। ये क्वेश्चन एसएससी के मेंस एग्जाम में आया था, बिल्कुल सही कहा आपने। नेक्स्ट है आपका the paint should also be impervious, paint आपका इंपरवियस होना चाहिए, मतलब आर पार ना देख पाओ पेंट में से, एकदम सॉलिड एक वॉल पे एकदम क्लियर पेंट दिखाई दे। लिखा है impervious to air and the water, मतलब कि एयर और वाटर के खिलाफ इंपरवियस होना चाहिए। चीप यानी कि सस्ता होना चाहिए, इकोनॉमिकल पॉकेट फ्रेंडली होना चाहिए और एक हार्ड सरफेस को बढ़िया तरीके से प्रोटेक्ट करने वाला होना चाहिए। कितनी अच्छे से समझ में आई, एक ही पैराग्राफ में सारी की सारी कहानी लिख दी। आप चाहो तो इसको पूरे चार पन्ने बना के भी लिख सकते हो, ठीक है। और आप चाहो तो इसको पैराग्राफ के रूप में भी एकदम ब्रीफ में किसी भी को किसी को भी एक्सप्लेन करके समझा सकते हो, ठीक है। चलो अब आया बेटा मैन्युफैक्चरिंग ऑफ पेंट के बारे में। एक सिंपल सा मैंने लिख रखा है, यहाँ पे बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। Colour pigment, base, drier, thinner, vehicle, plasticiser और फिलर, इन सभी को मतलब मिलाना होता है। बस व्हीकल को हम लोग जब मिक्सिंग करते हैं तो, तो उस टाइम पर हम लोग व्हीकल को मिलाते हैं। हालांकि सारे आपके जो कंपोनेंट है वो सब लिख दिए कि पिगमेंट है, बेस, ड्रायर, थिनर, व्हीकल और प्लास्टिसाइजर और फिलर, इन सभी को मिलाते हैं। लेकिन जब इनकी मिक्सिंग कर रहे होते हैं तब हम लोग व्हीकल को यहाँ पे मिलाते हैं, ठीक है ना। उसके बाद ग्राइंडिंग मिल के अंदर इनको बारीक तरीके से ग्राइंड किया जाता है। जैसे आपने देखा भी होगा कई बार कि जब हम लोग दही वगैरह होता है उसको मथरे होते हैं तो उसमें गांठें भी पड़ी होती हैं, मतलब जो आपके इकट्ठा हो रखा था एक जगह पे आपका दही, तो उसको हम लोग हाथों से क्या करते हैं, उसको पूरा एकदम लिक्विड फॉर्म में चेंज करने के लिए या फिर मशीन के थ्रू हम लोग उसको घुमाते हैं लस्सी बनाते टाइम, है ना। तो सेम ऐसी इसी तरीके से ग्राइंडिंग मिल में हम उसको भेजते हैं ताकि बारीक कोई भी ऐसा ना हो जिसमें थक्का सा जम जाए किसी जगह पर पेंट का, ठीक है, या बेस सब्सटेंस का। फिर इसको थिनिंग टैंक में उसको एकदम बारीक उसकी महीन पिसाई करने के लिए, मतलब लिक्विड पेस्ट की भी पिसाई होती है ना कि भाई उसको एकदम हाथों से मथते हैं ना, ऐसे बोलते हैं हम लोग दही को मथना, सेम वैसे ही इसको हम लोग थिनिंग टैंक में भेजते हैं। उसके बाद ट्रांसफर टैंक में जहाँ पे इसको पैकिंग प्लांट में वगैरह में ट्रांसफर किया जाएगा। विद द फाइनली इसको हम लोग अलग अलग जो बकेट्स होते हैं या फिर आपके पैकेट्स होते हैं उनके अंदर हम इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ पे पैक कर सकते हैं और मार्केट में बेचने के लिए भेज सकते हैं, ठीक है। सर डीडीए का टाइम टेबल क्या है, मतलब किसकी पूछ रहे हो बेटा टाइम टेबल, कौन सा टाइम टेबल है ना, कौन सा टाइम टेबल पूछ रहे हो आप लोग। चलो आगे बढ़े नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अब आ गया बेटा आपके पास में टाइप ऑफ पेंट, जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छा डिस्कशन है, इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। ये तो बेटा देखो जो पेंट के टाइप होते हैं ना, ये तो आपको याद करने वाले होते हैं, एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं कि भाई ये वाला पेंट कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है, तो ये आपको एक बार गहरी नजरों से देख लेना और पढ़ लेना, ठीक है। चलो पहले से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बेटा, आठ दस से बारह बजे तक क्लास चलती है और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है और मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, इस पे आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हो, जहां पे इसके नोट्स वगैरह भी मिल जाएंगे, डाउट्स भी हम लोग सॉल्व करते हैं और सारी कंफ्यूजन्स को आपको क्लियर भी करते हैं, ठीक है ना। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं हम लोग, अभी आगे बढ़ते हैं हम लोग।
तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है देखें एक बार, पिगमेंट्स हो गए, ये हो गया, मैन्युफैक्चरिंग होगी। अब है आपका टाइप ऑफ द पेंट, क्या है आपका टाइप ऑफ द पेंट। सबसे पहले देखेंगे, थोड़ा फास्ट पढ़ेंगे इसको क्योंकि टाइप ऑफ द पेंट आपका उतना इंपॉर्टेंट नहीं, मतलब आ, उतना डिटेल में पढ़ने वाला नहीं है, सिर्फ याद करने वाला है सीधा सीधा। तो सबसे पहले देखेंगे, ठीक है, सबसे पहले क्या लिखा हुआ है आपका प्लास्टिक पेंट। इसमें बेस के रूप में हम लोग प्लास्टिक पाउडर का इस्तेमाल करते हैं, प्लास्टिक के पाउडर का। इसका इस्तेमाल डेकोरेटिव पर्पस में किया जाता है। आपने देखा होगा सिनेमा हॉल्स के अंदर, ऑडिटोरियम्स में, या फिर आपने कई बार कैफे रेस्टोरेंट में देखा होगा एक ब्लैक कलर का पेंट किया जाता है जो कि आपका एक प्लास्टिक पेंट होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये सुंदर दिखाई देता है। रेस्टोरेंट वगैरह में आपने फोर सीलिंग में भी देखा होगा इसको। तो ऑडिटोरियम में, सिनेमा हॉल्स में, रेस्टोरेंट वगैरह में डेकोरेटिव पर्पज से हम लोग प्लास्टिक पेंट का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आपके पास एल्यूमिनियम पेंट लिखा हुआ है कि इसमें कुछ एक्स्ट्रा एल्यूमिनियम के सब्सटेंस डालते हैं। स्प्रेड varnish का इस्तेमाल किया जाता है इसमें व्हीकल के रूप में। तो कोई क्वेश्चन पूछे कि भाई एल्यूमिनियम पेंट के अंदर किसका इस्तेमाल किया जाता है व्हीकल के रूप में, तो स्प्रेड varnish का इस्तेमाल व्हीकल के रूप में किया जाता है, जो कि इसकी विजिबिलिटी को बढ़ा देता है। दिखा है विजिबिलिटी, डार्कनेस और कवरिंग कैपेसिटी को, मतलब इसकी विजिबिलिटी मतलब ये जल्दी से दिख जाता है, ये कलर थोड़ा ज्यादा, एक होता है ना कई बार कि चमकीले कलर होते हैं वो जल्दी से दिखते हैं, तो उस तरीके से कह रहा है कि विजिबिलिटी को बढ़ाता है, डार्कनेस को बढ़ाता है और कवरिंग कैपेसिटी को बढ़ा देता है, ठीक है। कौन बढ़ा रहा है इसको? आपका स्प्रेड varnish बढ़ा रहा है, ठीक है। एग्जाम्पल्स की बात करेंगे तो गैस के टैंक के ऊपर आपने देखा होगा, रोड पे कई बार गैस के टैंक जा रहे होते हैं, या ऑयल स्टोरेज, ऑयल को स्टोर करने वाले जो टैंक होते हैं, हॉट वाटर पाइप जो होते हैं, उन पे आपने देखा होगा एक ऐसा व्हाइट कलर का पेंट किया जाता है। जिससे हमने देखा होगा कई बार रोड पर जाते हुए एक ट्रक को देखा होगा जिसमें ऑयल वगैरह जा रहा होता है या फिर गैस टैंक जा रहा होता है, तो उसके ऊपर आपने देखा होगा, इवन ट्रेन में भी देखा होगा, ट्रेन जब आपके मालगाड़ी वगैरह होती है उसमें भी जो आपके पास कंटेनर्स होते हैं, राउंड कंटेनर्स, उन पे भी आपका ये वाला पेंट किया जाता है बेटा, ठीक है। समझ में आ गया होगा आप सभी को। तो ये था आपके पास में एल्यूमिनियम पेंट। नेक्स्ट है आपका एस्बेस्टोस पेंट। देखो एस्बेस्टोस पेंट में क्या होता है, कुछ एस्बेस्टोस मटेरियल मिलाया जाता है। एस्बेस्टोस जो मटेरियल होता है ना, ये आपका लगभग सीमेंट जैसा ही होता है कुछ। तो लिखा है इस पेंट को हम लोग हाईली यूज करते हैं जहां पे एसिडिक इफेक्ट ज्यादा होते हैं, वहां पे इस्तेमाल करते हैं जहां पे एसिड के इफेक्ट मतलब अम्ल के जो प्रभाव होते हैं वो ज्यादा होते हैं, वहां पे इस्तेमाल करते हैं, या फायर प्रूफिंग सरफेस पर और स्टीम सरफेस पर हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आपके पास में है, चलिए ओके ओके चलो, प्लीज प्लीजेंट ट्वाइस अच्छी लगती है क्या आपको? बिल्कुल बेटा लगनी भी चाहिए, बहुत मेहनत से बनाता हूँ मैं, और मैं खुद ही बनाता हूँ इन पीपीटीज को बैठ के। इवन आपने देखा होगा डायग्राम्स, कल वाली एक पीपीटी थी इसमें मैंने ब्रेक के बारे में बताया था, कितना सुंदर पीपीटी बना के लाया था आपके लिए ताकि आपको पढ़ने में मजा आए, ठीक है। तो इस तरीके से यार हम कर रहे हैं कि कुछ ना कुछ आप लोगों को मजा आए पढ़ने में, समझने में, ठीक है। चलो नेक्स्ट आपके पास में सेल्यूलोज पेंट। अब देखो सेल्यूलोज पेंट क्या है, ये पेंट आपका नाइट्रो कॉटन और सेल्यूलोज मटेरियल जैसे कि मिथाइल, इथाइल, सेल्यूलोज, इन सभी से मिलकर के बनता है ये वाला पेंट, सेल्यूलोज पेंट।
आगे लिखा है it is easily resist the temperature variation, मतलब जहां पे टेम्परेचर अप डाउन होता रहता है वहां पे बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है। ओके, अब आगे लिखा हुआ है नेक्स्ट यहाँ पे एग्जाम्पल है आपका ship, motor vehicle ETC, ship, motor vehicle वगैरह में इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं, ठीक है। चलिए ओके, स्टील जगह पे आपने कहा कि एल्यूमिनियम पेंट का इस्तेमाल होता है, मतलब हाँ बिल्कुल, रेलवे प्लेटफॉर्म पर, अच्छा रेलवे प्लेटफॉर्म पर स्टील स्ट्रक्चर पर एल्यूमिनियम नहीं, ये नहीं होता बेटा, वो ल्यूमिनस पेंट होता है, ये पेंट नहीं होता, वो वो ल्यूमिनस पेंट होता है बेटा, है ना, ल्यूमिनस पेंट। आगे बात करेंगे अभी। तीसरा है बेटा सीमेंट पेंट, IS code भी बता दिया 5410। स्नोकैम जो होता है ना बेटा, एक कलर सीमेंट होता है। स्नोकैम क्या होता है, ये कलर सीमेंट होता है और इसका इस्तेमाल हम लोग सीमेंट पेंट के रूप में करते हैं। जैसे व्हाइट सीमेंट और कलर सीमेंट इसमें बेस के रूप में होते हैं, पानी हम लोग व्हीकल के रूप में मिलाते हैं और थिनर के रूप में भी वाटर आपका होता है, ठीक है। तो इन सभी से मिलाकर के आपका एक सीमेंट पेंट बनता है। और cement paint generally marble painting के लिए, ग्लास पैनल फिक्सिंग में या सैनिटरी पाइप्स वगैरह में इसका इस्तेमाल जनरली हम लोग करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका बिटुमिनस पेंट। तो बिटुमिन पेंट का इस्तेमाल iron, under water iron construction, पानी के नीचे जो आयरन कंस्ट्रक्शन होता है वहां पे हम लोग बिटुमिन पेंट का इस्तेमाल करते हैं। ल्यूमिनस पेंट आपका ये आ गया बेटा। ल्यूमिनस पेंट का इस्तेमाल हम लोग कैल्शियम सल्फेट और varnish को मिलाकर के बनाते हैं और इसका इस्तेमाल रोड सिग्नल्स या मेटल की पेंटिंग में इसका इस्तेमाल किया जाता है बेटा, जो आप प्लेटफॉर्म बोल रहे थे ना। तो और ऐसा नहीं है एल्यूमिनियम पेंट भी किया जा सकता है, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा दिखता है। तो रोड सिग्नल्स पे तुमने देखा होगा रोड सिग्नल जो चमकते रहते हैं रात में भी, तो वहां पे रोड सिग्नल पे और मेटल पेंटिंग करने में हम लोग इस तरीके के ल्यूमिनस पेंट का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आपके पास में next is the animal paint. मैंने आपको थोड़ी देर पहले बोला था कि एक पेंट आपका एनिमल पेंट होता है, मतलब एनिमल पेंट के अंदर हम लोग इस्तेमाल करते हैं, मतलब उसके रूप में बताया था, बेस के रूप में बताया था मैंने आपको। तो अब एनिमल पेंट क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे। पहली बात, व्हाइट लेड का इस्तेमाल किया जाता है बेस के रूप में और व्हाइट जिंक का, व्हाइट लेड या व्हाइट जिंक का इस्तेमाल किया जाता है बेस के रूप में। ये पेंट आपका हाई क्वालिटी को रिप्रेजेंट करता है। They are not affected by acid, ये आपके acid, base, alkalis, hot water, cold water, इनसे बिल्कुल भी प्रभावित नहीं होते हैं। क्या कह रहा हूं मैं आप लोगों को, ये आप लोगों का जो पेंट है आपका, ये आप लोगों का acid, base, alkalis, hot water, cold water, इनसे कोई प्रभाव नहीं पड़ता। नोट लिखा हुआ है varnish को हम लोग एनिमल पेंट में व्हीकल के रूप में इस्तेमाल करते हैं। आप लोगों को ध्यान होगा, मैंने जब व्हीकल बताए थे आप लोगों को, देखो व्हीकल जब मैंने आपको बताए थे, मैंने आपको बोला था अभी आप इसको सिर्फ पढ़ लो, बाद में आपको इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा। देखो एक बार व्हीकल बताया था मैंने आपको, ये रहा, यहाँ पे मैंने बताया था कि varnish का इस्तेमाल हम लोग करेंगे, ठीक है। तो मैंने आपको बोला था कि varnish के कहाँ करेंगे इसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा। तो मैंने फिर यहाँ पे आपको बता दिया है कि एनिमल पेंट जो होते हैं आपके पास, कौन से एनिमल पेंट, इनमें हम लोग व्हीकल के रूप में varnish का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना, ठीक है। चलो ओके, समझ में आ गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट है आपका बेटा इमल्शन पेंट। देखो इमल्शन पेंट वो पेंट होते हैं जहां पर आप लोगों के पास बेस इफेक्ट मतलब क्षार के इफेक्ट ज्यादा होते हैं, वहां पे हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं बेटा, इमल्शन पेंट का इस्तेमाल वहां पे हम लोग करते हैं। नेक्स्ट आपके पास में एंटी कोरोजन पेंट, तो लिखा हुआ है this paint is made by the cheap material, ये आपका चीप सस्ते मटीरियल से बनाया जाता है। ये पेंट आपका ऑयल पेंट और सैंड को आपस में मिक्स करके हम लोग इस तरीके का पेंट बनाते हैं और आयरन सरफेस पर हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं ताकि जंग ना लग सके, ठीक है, जंग ना लग सके, इसलिए हम लोग इस तरीके के पेंट का इस्तेमाल यहां पर करते हैं। और नेक्स्ट है आपके पास में, और ये शायद लास्ट भी है आपका, ठीक है, अब लास्ट है आपके पास में लास्ट टाइप ऑफ पेंट, फिर उसके बाद उसके डिफेक्ट देखेंगे। लिखा हुआ इस जगह पे ग्रेफाइट पेंट। ग्रेफाइट पेंट में ग्रेफाइट का रूप बेस के रूप में किया जाता है, ग्रेफाइट का use when and when steel is going to be used, when है आपका यहाँ पे सिर्फ, है ना, steel is going to be used at the place of ammonia, मतलब कि जब हम लोग स्टील को यूज करना चाहते हैं अमोनिया की जगह पर या क्लोरीन की जगह पर, तो ये इफेक्ट होता है कोरोजन से, then this paint is harmful, paint is useful. मतलब कि जब हम लोग अमोनिया या क्लोरीन की जगह पर जब हम लोग स्टील का इस्तेमाल करते हैं तो वो सरफेस आपका क्या होता है, हार्मफुल होता है कोरोजन की वजह से, और उसे बचाने के लिए हम लोग ग्रेफाइट पेंट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अंडरग्राउंड रेलवे, रेलवे का जो अंडरग्राउंड सिस्टम होता है जो लोहे का बना होता है, तो वहां पे जो आयरन सरफेस का स्टील का बना होता है, वहां पे जंग से बचाने के लिए हम लोग अंडरग्राउंड रेलवे में इस्तेमाल करेंगे। और जो टनल होती है आपकी, टनल जो गुफाएं वगैरह होती हैं, उनमें जो आपके पास इंटरनल जो सरफेस होता है उस पर भी हम लोग इसी का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आपका लिखा हुआ है यहाँ पे कोलतार पेंट। कोलतार पेंट को हम लोग कोलतार और स्प्रिट बना के मिलाते हैं और इसका इस्तेमाल डोर के जो फ्रेम्स होते हैं, पाइप्स होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के जो पोल्स होते हैं, वहां पे हम लोग इसका भरपूर इस्तेमाल कर पाते हैं। समझ में आ गया होगा आप सभी को ये सारी चीजें एकदम क्लियरली, आई होप बढ़िया तरीके से। तो अभी हम लोग आगे यहाँ पे कुछ और मैं नई चीजें आपको बताऊंगा और ये काफी इंपॉर्टेंट है भाई, ये एग्जाम के अंदर आजकल काफी ज्यादा आ रहा है। क्या है सर, इसका नाम है that is the effect of the defects of the paint. Paint के क्या क्या डिफेक्ट्स हो सकते हैं, मतलब कि पेंट से क्या क्या नुकसान हो सकते हैं और उनको कैसे बचाया जा सकता है, ठीक है ना। तो इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। चलिए, और भाई मैं बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ आज, मतलब बच्चों का रेशियो देख रहे हो, मतलब यार साठ सत्तर अस्सी बच्चे देखते हैं ना, तो मतलब क्या ही मजा आता है। एग्जाम आपके एकदम सर पे रखा हुआ है, फिर भी यार आप लोग, मतलब हमें तो एनर्जी ऐसी मिल, अब मान तुम आप कह रहे हो कि सर रिकॉर्डेड फॉर्म में देखते हैं, डेफिनेटली बहुत अच्छी बात है रिकॉर्डेड फॉर्म में देखो, लेकिन बेटा खाली क्लास बैठी होगी तो हम कैसे पढ़ाएंगे ना, एनर्जी भी तो चाहिए होती है। ऐसा हो सकता है कि ऑफलाइन क्लास में मैं पढ़ा रहा हूँ, खाली क्लास बैठी है, मैं अकेले पढ़ाता जा रहा हूँ, ऐसा नहीं हो सकता ना पॉसिबल। चलो, और आपसे भी इसलिए कहता रहता हूँ कि कमेंट बॉक्स में आप लोग ना बताते रहा करो कि भाई सर ये समझ में आ गया, ये नहीं आया, ये बताना है नहीं बताना, वो सारी चीज़ें, ताकि मैं आप लोगों को उस हिसाब से बताता रहूँ, ठीक है। चलिए सबसे पहले बात करेंगे बेटा डिफेक्ट्स ऑफ द पेंट के बारे में, कि पेंट के कौन कौन से डिफेक्ट्स होते हैं, पेंट के आपके कौन कौन से डिफेक्ट होते हैं, इसके बारे में हम थोड़ी सी बात करेंगे। तो क्या लिखा हुआ है इस जगह पे, इस डिफेक्ट के अंदर पहला है ब्लूम। ब्लूम में क्या होता है बेटा, ब्लूम में लिखा होता है, ब्लूम में लिखा होता है आपके पास में In this defect dull patches are formed on the paint surface due to the lack of the ventilation. कई बार क्या होता है, कई बार दीवार पे जहां पे हमने कोई एक रूम है, अब उस रूम में अपना प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं है, तो रूम में प्रॉपर वेंटिलेशन ना होने के कारण से कई बार दीवार पर ना डल पैचेस, डल धब्बे वगैरह बन जाते हैं और उन्हीं को हम लोग ब्लूम डिफेक्ट कहते हैं पेंट का। नेक्स्ट आपके पास में ब्लिस्टरिंग। तो देखो ब्लिस्टरिंग क्या चीज है, the effect by the water vapour which is trapped behind the paint surface and the formation of the bubble at the paint surface is called the blistering. मतलब कि जो इफेक्ट है आपका by water, by water vapour which is trapped, मतलब कि सीधी सीधी भाषा में ये बोला जा रहा है कि जो पेंट का जो सरफेस है, कई बार ऐसा होता है पेंट सरफेस और दीवार, जैसे आपके पास में एक पेंट सरफेस ये मान लो पेंट करोगे आप, ये दीवार इस पे पेंट करना है तुम्हें, तो कई बार ऐसा होता है पेंट सरफेस और दीवार के बीच में पानी की जो बूंद होती है, पानी जो होता है, सॉरी पानी नहीं, वेपर जो होता है आपके पास वाष्प वगैरह, वो आपकी यहाँ पे क्या होती है, एंट्रैप्ड हो जाती है, इसमें बंद हो जाती है, तो उसी की वजह से ब्लिस्टरिंग इफेक्ट होता है। तो लिखा हुआ है the effect by the water vapour, the effect by the water vapour मतलब पानी बाद में बाष्प के रूप में बदल के वहां पे इकट्ठा हो जाता है, विच इज ट्रैप्ड, ट्रैप्ड मतलब फंस चुका है किसके बीच में, behind the paint surface, paint surface के पीछे, मतलब पेंट और दीवार के बीच में, and the formation of bubble, और उस जगह पे क्या होता है बेटा, बबल आपका बन जाता है। और बबल बेटा इसको दिखाना इतना जरूरी नहीं है, ठीक है, आप वैसे ही समझ सकते हो, छोटी सी चीजें हैं, ठीक है, छोटी सी चीजें, इनके बारे में क्या बताऊं मैं आपको। तो वहां पे जो बबल बन जाता है बेटा उससे हम लोग ब्लिस्टरिंग कहते हैं। सीधी भाषा में समझो, वेंटिलेशन नहीं मिल रहा, कई बार तुमने ये तो घरों में ही देखा होगा, घरों में वेंटिलेशन नहीं है प्रॉपर, जंगले वगैरह विंडोज वगैरह नहीं है, तो वहां पे पेंट की जो आपके पास दीवार होती है ना, उस पर क्या होता है, डल पैचेस बन जाते हैं, धब्बे वगैरह बन जाते हैं, तो उससे हम लोग क्या कह रहे हैं, ब्लिस्टरिंग कह रहे हैं। उसके बाद सॉरी ब्लूम कह रहे हैं। ब्लूम के बाद में ब्लिस्टरिंग क्या है, कई बार जब पेंट हम लोग कर देते हैं तो वहां पर क्या होता है, पानी जो होता है ना, पेंट, कई बार पेंट के अंदर जो पानी होता है वहां पे जब डायरेक्ट सूरज की रोशनी आ रही होती है ना, तो पेंट आपका बाष्प के रूप में बदल जाता है, और उस पेंट सरफेस जो पेंट किया है हमने वो लेयर और उस दीवार जिस पे किया हुआ है उसके बीच में कई बार फंस जाती है, तो उसी उसकी वजह से बबल बन जाता है उस दीवार पर, तो उसी को हम लोग क्या बोले, that is known as the blistering. Reasons लिखा हुआ है, पहली बात तो इम्प्रॉपर पेंटिंग की वजह से, प्रॉपर पेंटिंग आपने नहीं करी इस वजह से ऐसा हो सकता है। दूसरा, extra limit of oil in the last layer, last layer में आपने ऑयल की लेयर कुछ ज्यादा, मतलब ऑयल कुछ ज्यादा ही डाल दिया था, ठीक है। तीसरा, not expose to the sunrays, मैंने क्या बताया कि अगर अगर सूरज की रोशनी डायरेक्ट पड़ रही है उस दीवार पे तो पानी क्या हो जाता है, बाष्प में बदल जाता है, वाटर वेपर में बदल जाता है। तो इसको बचाने का तरीका भी बताया, इसको बचाने का तरीका बताया है कि not expose to the sunrays, यदि हम लोग डायरेक्टली इसको सनरेज सूरज की रोशनी में नहीं लेके जाएं तो ये एक सॉल्यूशन हो सकता है, ठीक है। बट इफ नॉट, यदि ऐसा नहीं किया जा रहा तो भाई वहां पर आपका ब्लिस्टरिंग अकर होने के चांसेस जरूर बनेंगे। तो ये आपकी कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे बेटा, नेक्स्ट आपका फेडिंग। फेडिंग तो आप लोग जानते हो कि समय के साथ में क्या होता है, पेंट का जो आपका जो पेंट होता है आपका, उसका जो कलर है वो थोड़ा फीका फीका पड़ने लग जाता है। कौन कौन एग्री करता है इस बात के साथ में? हम लोग बोलते हैं ना कलर फेड हो गया, फेड हो गया मतलब कलर जो है आपके पास पेंट का वो धीरे धीरे थोड़ा सा डल हो जाता है, भद्दा दिखने लगता है वहां पे। बस इतने इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है, पेंट के बारे में। ओके, गॉट इट, समझ में आ गया सभी को? समझ में आ गया सभी को? चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के बारे में थोड़ी और डिस्कशन करते हैं। नेक्स्ट आपके पास में है फ्लैकिंग। फ्लैकिंग देखो ध्यान होगा आप लोगों को, मैंने एक वर्ड बोला था कि फ्लैकिंग के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे आगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि if a small portion of painted surface feels loose sometimes due to the poor adhesion between the wall and the paint surface, तो उसे हम लोग फ्लैकिंग कहते हैं। सही बात है, फ्लैकिंग के बारे में हमने आपको बताया था, पूछा था, ठीक है। देखो फ्लैकिंग क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं आपको। कई बार तुमने देखा होगा कई जगह से तुमने कैसे एक दीवार के ऊपर तुमने पेंट किया और उस दीवार में कई जगह पे तुम्हें पेंट थोड़ा लूज लूज दिखता होगा, ऐसा होता है ना, पेंट ना थोड़ा सा लूज दिखता है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, फ्लैकिंग। तो लिख रहा है कि यदि एक स्मॉल पोर्शन है पेंटेड सरफेस का, यदि वो लूज दिखता है कई बार, तो उससे हम लोग क्या कहते हैं, और किसके कारण से दिख रहा है, पुअर एडेशन, क्योंकि पेंट और दीवार के बीच में प्रॉपर आपका बॉन्ड नहीं बन पाया इस कारण से, तो उसे हम लोग कहते हैं फ्लैकिंग। क्या कहेंगे, that is known as the flaking. आगे लिखा हुआ है आपके पास में ग्रिनिंग क्या होता है, लिखा है जब फाइनल कोट जो होती है पेंट सरफेस की वो इतनी सफिशिएंटली इफेक्टिव नहीं है जिसकी वजह से आपका बैकग्राउंड दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये हुआ, सीधा सीधा बताने की कोशिश करता हूं, जैसे आपके पास कोई दीवार है वो पेंट कर दिया आपने, अब पहले मान लो वो दीवार ब्लू कलर की थी, अब आपको उसको क्रीम कलर का पेंट करना है, तो आपने क्या किया, पहले एक लेयर चढ़ाई, फिर देखा कि यार आ, आपने पेंट लगा दिया उसके ऊपर, दूसरी पेंट भी लगा दी, दूसरा लेयर भी लगा दी, फिर भी तुम देख रहे हो कई बार ऐसा तुमने देखा होगा कि उस पेंट के, है ना, हाँ, पेंट के पीछे का जो बैकग्राउंड था ब्लू कलर का, वो अभी भी है ना हमें दिख रहा होता है, उसकी झलक थोड़ी थोड़ी दिखाई दे रही होती है पेंट के अंदर से ही, तो उससे हम लोग कहते हैं बेटा ग्रिनिंग। क्या बोलते हैं, ग्रिनिंग मतलब झांकना, ठीक है। तो क्या लिख रहा है, when the final coat at the painted surface is not sufficient, जब आपने किसी एक सरफेस के ऊपर पेंट कर दिया है, फाइनल कोटिंग कर दी है, लेकिन वो फाइनल कोटिंग भी सफिशिएंट नहीं है, इफेक्टिव ड्यू टू दिस, और उसके कारण से बैकग्राउंड को बड़े आसानी से देखा जा सकता है, उसे हम लोग कहते हैं ग्रिनिंग। किस किस को समझ में आया बेटा ग्रिनिंग, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ। आगे लिखा हुआ है आपके पास में चॉकिंग क्या होता है। चॉकिंग तो बड़ा आसान है, अगर आपने पेंट के अंदर ऑयल कम मात्रा में मिलाया, ठीक है, ऑयल कम मात्रा में मिलाया तो पेंट जो दीवार आपने पेंट किया उस दीवार से पाउडर के रूप में पेंट झड़ना चालू हो जाता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, चॉकिंग बोलते हैं। तो क्या लिखा है, this defect occur due to the low percentage of oil in the paint. Paint के अंदर आपने ऑयल कम मात्रा में मिलाया है और इसी वजह से आपका पेंट जो है बाद में पाउडर के रूप में झड़ेगा, और इसी को हम लोग कहते हैं चॉकिंग। क्या कहते हैं, that is the chalking, simple. आगे देखते हैं बेटा नेक्स्ट आपका डिफेक्ट क्या है। नेक्स्ट आपके पास में रिंकलिंग।
रिंकलिंग क्या लिखा हुआ है इस जगह पे? यदि आपने किसी हॉरिजॉन्टल सरफेस को, ऐसा थोड़ी जरूरी है कि दीवार को ही पेंट करोगे हमेशा, कोई एक हॉरिजॉन्टल सरफेस को भी पेंट कर सकते हो। यदि आपने किसी हॉरिजॉन्टल सरफेस को किसी जगह से थोड़ा मोटा पेंट कर दिया तो उससे हम लोग बोलते हैं रिंकलिंग। क्या बोलते हैं? रिंकलिंग। लिख रहा है ऐसे, यदि आपने एक हॉरिजॉन्टल सरफेस को टू थिकली पेंटेड, बहुत ज्यादा मोटाई से पेंट कर दिया, तो इस डिफेक्ट को हम लोग रिंकलिंग कहते हैं। Got it. Next है आपके पास में सेपोनिफिकेशन। सेपोनिफिकेशन लिखा हुआ है the formation of the soft patches. जो फॉर्मेशन, जब कई बार तुमने देखा होगा पेंट के ऊपर ना कई बार साबुन जैसे ना धब्बे धब्बे से बुलबुले या धब्बे से थोड़े दिखाई देने लग जाते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं सेपोनिफिकेशन। क्या बोलते हैं? तो लिखा है the formation of the soft patches. Soft patches मतलब साबुन जैसे धब्बे दिखाई देने लग जाते हैं पेंटेड सरफेस पर। किसके कारण से? एल्कलीज के रिएक्शन के कारण से। जो एल्कलीज होती हैं वो पेंट के अंदर जो पानी होता है उसके साथ रिएक्ट करके वहां पे क्या करती हैं, साबुन जैसे धब्बे दिखाती हैं, जिससे सेपोनिफिकेशन कहते हैं हम लोग। क्लियर। नेक्स्ट है आपके पास में सैगिंग। बेटा जो रिंकलिंग था वही सैगिंग है। रिंकलिंग होता है हॉरिजॉन्टल सरफेस पे और जो सैगिंग है आपकी वो होती है वर्टिकल सरफेस पे। ठीक है, तो क्या लिख रहा है, when a vertical inclined, vertical या इंक्लाइंड सरफेस को अगर आपने थिकली पेंट कर दिया है, किसी जगह से ज्यादा मोटा पेंट कर दिया, तो उसे हम लोग कहते हैं सैगिंग। हो गया। और लास्ट पॉइंट है इस लेक्चर का, वो है, या इस चैप्टर का, वो है आपके पास में क्रेजिंग एंड क्रोकोडाइलिंग। कई बार ऐसा होता है कि लीनियर क्रैक्स आपके डेवलप हो जाते हैं पेंट के ऊपर, जिसमें कई सारे रीजंस इसके हो सकते हैं। तो जो लीनियर क्रैक्स आपके बारीक क्रैक्स बनेंगे उसको हम लोग क्या बोलेंगे, that is known as the crazing या क्रोकोडाइलिंग। अब क्रेजिंग कब बोलेंगे, क्रोकोडाइलिंग कब बोलेंगे? तो क्रेजिंग बोलेंगे जब आपका छोटा सा एरिया अफेक्टेड है, क्रैक्स आ रहे हैं छोटे एरिया पर, तो उसमें बोलेंगे क्रेजिंग। और यदि पूरे बड़े एरिया पर आपके पास में क्रैक्स आ रहे हैं तो उसे हम लोग क्रोकोडाइलिंग बोलेंगे। क्या बोलेंगे बेटा? इसे हम लोग क्रोकोडाइलिंग कहेंगे। तो ये आपके पास में कुछ डिफेक्ट थे और यहाँ पे आपका पूरा चैप्टर जो है कंप्लीट हो गया है, कौन सा, पेंट का। एक बार ध्यान से देखेंगे क्या क्या हमने पढ़ा है इस लेक्चर के अंदर। इस लेक्चर के अंदर हमने क्या क्या पढ़ा है उसको थोड़ा सा मैं दिखाता हूं आपको, ठीक है, ताकि आपको आगे की कहानी और अच्छे समझ में आएगी। मतलब हमने कितना अच्छे से रिवाइज किया आप खुद देखें इस चीज को। सबसे पहले देखो हमने बात करी थी कि हम पेंट पढ़ेंगे, फिर distemper, varnish और क्वेश्चन भी मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, पेंट क्या होता है, इसके फंक्शंस, कंपोनेंट्स, कंपोनेंट की ट्रिक, उसके बाद component of the paint, paint के क्या क्या कंपोनेंट है, तो सबसे पहले बेस, फिर बेस के आपको एग्जांपल्स वगैरह बताए, कौन सा बेस कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है, फिर व्हीकल, व्हीकल के एग्जांपल्स, इसकी ट्रिक, उसके बाद में आपका थिनर क्या होता है, फिर फिलर्स के बारे में आपको बताया, फिर उसके बाद ड्रायर, फिर उसके बाद में आपका पिगमेंट्स, पिगमेंट्स के नेचुरल और आपके पास कौन कौन से नेचुरल और आर्टिफिशियल दोनों पिगमेंट के बारे में दिया, ठीक है। चलिए उसके बाद में आपके पास में क्या बताया, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पेंट, पेंट के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं इनके बारे में डिस्कशन किया। और उसके बाद में मैन्युफैक्चरिंग ऑफ पेंट को मैंने बताया। Then type of paint, type of paint में सारे पेंट हो गए आपका, plastic paint, aluminium paint, asbestos, cellulose paint, cement paint आपका हो गया, bituminous paint, luminous paint, enamel paint, emulsion, anti corrosion paint, graphite paints और कोलतार पेंट, ये सारे के सारे पेंट आपको मैंने बता दिए। देन उसके बाद डिफेक्ट आपको सारे के सारे पता चल गए कौन कौन से आपके डिफेक्ट होते हैं, ठीक है। ओके चलिए कौन आ, अच्छा ठीक है बेटा, ये है आपका, ये है टेलीग्राम चैनल, ठीक है, देवेश सर पीडब्ल्यू, ये आपका टेलीग्राम चैनल है ऑफिशियल पीडब्ल्यू का, ठीक है। चलिए ओके, कनेक्ट कर सकते हैं आप मेरे साथ यहाँ पे। तो ये सारा पेंट का खेल था भाई। अब हम लोग बात करेंगे distemper के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे बेटा? अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे distemper के बारे में हम लोग बात करेंगे। <clears throat> बस एक मिनट दीजिए मुझे, मैं एक चीज़ देखना चाह रहा था, क्वेश्चंस लाया हूँ ना मैं आज की क्लास में। हाँ क्वेश्चंस हैं भाई, है ना, क्वेश्चंस हम लोग करेंगे इस लेक्चर में, हम लोग क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे। ओके चलिए अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं बेटा distemper के बारे में। distemper बहुत ही रेयरली, बहुत ही छोटा सा पूछा जाता है, बहुत ही बारीक सा पूछा जाता है। देखो बेटा क्या कह रहा हूं मैं, सबसे पहले यहाँ पे distemper में देखें, चौक, वाटर या केजिन और लाइनसीड ऑयल का इस्तेमाल हम लोग करके distemper को बनाते हैं, ठीक है। distemper में मेन रोल है बेटा पेंट का। तो यहाँ पे लिखा हुआ है चौक हम लोग बेस के रूप में इस्तेमाल करते हैं distemper के अंदर, वाटर या केजिन को हम लोग व्हीकल के रूप में और लाइनसीड ऑयल को हम लोग ड्रायर के रूप में इस्तेमाल करते हैं। <clears throat> यहाँ लिखा हुआ है distemper react with the water very fast. Distemper जो होता है पानी के साथ बहुत ही फास्ट रिएक्ट करता है, इसीलिए वाटर का यूज हम लोग एक व्हीकल की तरह इस्तेमाल करते हैं। Only use on the internal wall, दूसरा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, जिस सारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट ही लिख रखे हैं। पहला तो distemper जो होता है वो पानी के साथ बहुत ही फास्ट रिएक्ट करता है, इसीलिए हम लोग उसको एज अ व्हीकल इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरा, इंटरनल वॉल पर से इस्तेमाल किया जाता है, एक्सटर्नल वॉल पर हम इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। एक किलो distemper के लिए 0.6 लीटर वाटर की आवश्यकता पड़ेगी। चौथा, यदि व्हाइट लेड को हम लोग यूज कर रहे हैं in the form of base, base के रूप में, तो वहां पे लाइनसीड ऑयल का इस्तेमाल व्हीकल के रूप में किया जाएगा। तो ये सारे के सारे पॉइंट बेटा आपको सीधे सीधे सिंपल वे में याद कर लेने हैं, ठीक है ना, सिंपल वे में आप लोगों को याद कर लेने हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपके पास में यहाँ पे जैसे पेंट आपको distemper आपको कुछ तरीके का होता है बेटा, ये आपका distemper की दिखा रही है ट्रैक्टर यूनो एक्रिलिक। जैसे ट्रैक्टर यूएनओ का मतलब ये होता है, यहाँ पे ये इसका एक सीरीज है इस कंपनी की, और एक्रिलिक मतलब एक्रिलिक का मतलब है कि इसको जो पेंट का जो टाइप है वो एक्रिलिक टाइप है, और लास्ट में इसको distemper यहाँ पे लिखा हुआ है। मैं किसी ब्रांड का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, बस आपको दिखा रहा हूँ कि इस तरीके का कुछ आपको दिखाई देता है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग, आगे बढ़ेंगे तो क्या लिखा है इस जगह पे, distemper के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो आपको पता होने चाहिए, जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। ओके चलिए अब देखो, अब देखो आगे क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ distemper लिखा हुआ है the coatings are thick and the more brittle compare to the paint. मतलब कि जो कोटिंग्स होती हैं वो थोड़ी थिक होती है और ज्यादा ब्रिटल होती है पेंट के कंपैरिजन में। क्या होती है बेटा? पेंट के कंपैरिजन में थोड़ी सी ज्यादा ब्रिटल होती है, ठीक है। नेक्स्ट लिखा हुआ है इसके बाद में दे आर वर्केबल, ये वर्केबल होती हैं और अप्लाई करना ईजी होता है, लेकिन ड्यूरेबल कम होती है पेंट के कंपैरिजन में। मतलब मेरिट्स और डीमेरिट्स दोनों बता रखे हैं। फिल्म बिगिंस लिखा है कि जो आपके पास फिल्म होती है वो पोरस होती है, can be applied on even newly pasted surface. ऐसा नहीं किसी में आपने प्लास्टर्ड सरफेस के ऊपर भी आप लोग कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आ, आप लोग पहले उसको पुट्टी करोगे फिर उसको थोड़े दिन के लिए छोड़ोगे फिर पेंट करोगे। आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, एक न्यूली प्लास्टर्ड सरफेस के ऊपर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अब एक नाम मैंने आपको बताया था, नाम मैंने आप लोगों को बताया था यहाँ पे आ, ये बोला था केजन, ये रहा। तो केजन क्या चीज होती है यहाँ पे आपका बता रखा है। केजन आपका एक व्हीकल के रूप में इस्तेमाल करते हैं। अब ये बनता कैसे है, जो दही होता है ना आपका, obtain from the milk without lubrication, मतलब कि एक ऐसा दूध जो कि बिना चिकनाहट का है उससे जो आपका दही प्राप्त होता है ना, ये उससे बनाया जाता है, ठीक है ना। किससे बनाया जाता है? उस दही से बनाया जाता है जिस जिस दूध के अंदर चिकनाई नहीं होती, उससे जो दही प्राप्त होता है बेटा, उससे हम इसको बनाते हैं। ओके चलो, तो यहाँ पे लिखा है it is a transparent and semi transparent solution. ये आपका एक ट्रांसपेरेंट और सेमी ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन होता है रेजिनियस मटीरियल का। किसका होता है बेटा? रेजिनियस मटीरियल का, जिसको हम लोग लाइनसीड ऑयल या टर्पेंटाइन ऑयल या अल्कोहल के साथ में क्या कर देते हैं, मिक्स कर देते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे देखो varnish कैसे बनेगा। तो यहाँ पे देखो ये चीज समझ में आ गई आपको, केजिन के बारे में सारी चीजें क्लियर हो गई। अब varnish के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। varnish क्या है बेटा? तो varnish में देखो, देखो पहला हमने पढ़ा पेंट, दूसरा हमने distemper पढ़ा, तीसरा है varnish. varnish क्या है बेटा? varnish आपका एक सेमी ट्रांसपेरेंट या ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन होता है रेजिनियस मटेरियल का, जिसे हम लोग लाइनसीड ऑयल, टर्पेंटाइन ऑयल या अल्कोहल के साथ मिक्स करके बनाते हैं। यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है कि varnish कैसे बनेगा, रेजिनियस मटेरियल यहाँ पे बेस या पिगमेंट के रूप में काम करते हैं, linseed oil vehicle, turpentine oil thinner और अल्कोहल आपका एक्सटेंडेड है फिलर के रूप में। ऐसा नहीं है कि पेंट में जो चीज इस्तेमाल हो रही है बेस के रूप, व्हीकल के रूप में, वो यहाँ पे भी बेस व्हीकल के रूप में इस्तेमाल होगी, ऐसा कोई खास जरूरी नहीं है, ठीक है। आगे देखो, varnish का इस्तेमाल हम लोग सरफेस पर ब्राइटन चमक उत्पन्न करने के लिए और साथ ही साथ वहां पे ऑर्नामेंटल अपीयरेंस को बढ़ाने के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, और साथ ही साथ वेदरिंग एक्शन से तो ये बचाता ही है। अब यहाँ पे आपको बता रखा है कि कुछ कंपोनेंट जैसे कि जो एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, जैसे रेजिनियस मटेरियल, कोपल, अंबर और मैस्टिक गम का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। दूसरा है सॉल्वेंट में हम लोग linseed oil, turpentine oil, alcohol, naphtha, spirit का इस्तेमाल करते हैं। देन उसके बाद में लास्ट में ड्रायर में हम लोग white copper, litharge, lead acetate का इस्तेमाल करते हैं। तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर कई बार मैंने यहाँ से क्वेश्चन आते हुए देखे भी हैं, ठीक है। यहाँ से आप इसको याद कर सकते हो। जल्दी से बताएंगे मुझे, यहाँ तक आपको कहानी समझ में आ चुकी है, क्लियरली बताएंगे एक बार जल्दी से, यहाँ तक कहानी समझ में आ चुकी है तो जल्दी से बताएंगे तुरंत।
जल्दी से एक बार बता दें, यहां तक आप लोगों को समझ में आ गया सब कुछ जो मैंने अभी तक पढ़ाया आप लोगों को, ठीक है। ये आपका था paint distemper और varnish, इसके बारे में मैंने आपको एकदम कंप्लीट डिटेल बता दी है, कहां से क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, इसको हमने डिस्कशन कर लिया है यहां पर, ठीक है। जल्दी से बताएंगे कमेंट बॉक्स के अंदर आप लोगों को समझ में आ गया सभी को, तो हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इन क्वेश्चंस का आप लोग मुझे आंसर दोगे जल्दी से। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है जो कि ये रहा। 30 सेकंड का हम लोग टाइम देंगे आपको और इसका आंसर निकालेंगे। देखिए एक बार, इनमें से कौन सबसे जल्दी सूखेगा? पहले आपके पास पॉलिश, varnish, distemper और पेंट। जल्दी से बताएंगे क्या आंसर आया इसका। इनमें से कौन सबसे जल्दी सूखेगा? Paint, distemper, paint, distemper, varnish और पॉलिश। जल्दी से भैया आंसर, बस हो गया काम, आंसर नहीं दोगे? आंसर दें भाई जल्दी से, क्या आंसर आएगा इसका? तो इसका आंसर आएगा बेटा, देखो नीचे भी मैंने इसका एग्जाम वो लिख रखा है कि ये लिखा रखा है मैंने ड्राइंग ऑर्डर क्या होता है। तो सबसे पहले बेटा सूखता है आपका पॉलिश, उससे टाइम लगाएगा varnish, उससे ज़्यादा टाइम लगाएगा distemper, और सबसे ज़्यादा टाइम लगाता है पेंट। मतलब कि पेंट सबसे ज़्यादा टाइम लगा के सूखता है। तो इसका आंसर ए याद रखना है आप लोगों को, polish is the correct answer, A is the correct answer. देखते हैं कितने बच्चों ने दिया, 80% बच्चों ने इसका आंसर ए दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब हम लोग। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, which of the following is added as a vehicle in paint. इनमें से किसको हम लोग एज अ व्हीकल इस्तेमाल करते हैं पेंट के अंदर? <clears throat> किसको हम एज अ व्हीकल इस्तेमाल करते हैं पेंट के अंदर? तीस सेकंड का टाइम है, जल्दी से बताएंगे किसको हम एज अ व्हीकल यूज करते हैं पेंट के अंदर। Red lead, white lead, turpentine oil या टंग ऑयल। जल्दी से आंसर देंगे, क्या आंसर आएगा इसका? <clears throat> जल्दी से आंसर देंगे। पेंट में हम लोग व्हीकल के रूप में इनमें से किसका इस्तेमाल करते हैं? किसका इस्तेमाल करते हैं व्हीकल के रूप में? Turpentine oil, white lead, red lead या फिर आप लोगों का टंग ऑयल। <clears throat> जल्दी से बताएंगे। बिल्कुल यही उम्मीद थी तुम लोगों से, बिल्कुल यही उम्मीद थी, यही सेम टू सेम उम्मीद थी आप लोगों से। सी आंसर दोगे आप लोग, सही है, बहुत बढ़िया, <clears throat> सही जा रहे हो, है ना? और क्या, सी आंसर दे रहे हो तो सही जा रहे होगे आप लोग, तो ज़्यादा जानते हो मुझसे, बेहतर जानते हो, है ना। सी आंसर देखें एक बार कितने बच्चों ने सही आंसर दिया इसका। सौ परसेंट बच्चों ने सी आंसर दिया इसका, सी आंसर सौ परसेंट बच्चों ने इसका आंसर सी दिया। अब मैं आपको सच्चाई दिखाता हूँ, एक बार सच्चाई दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। पेंट पे आ जाता हूँ एक बार, व्हीकल पे आ जाता हूँ, ठीक है, व्हीकल पे एक बार दिखाना मुझे, यहाँ पे कहीं भी हो तो है कहीं यहाँ पे <clears throat> कहीं दिख रहा है इस जगह पे आप लोगों को टर्पेंटाइन ऑयल दिख रहा है क्या? मुझे तो नहीं दिख रहा, बेटा तुम आंसर तो दोगे लेकिन सही तो दो आंसर। क्या आंसर आएगा बेटा? कुछ भी कर रहे हो यार, डी आंसर करेक्ट होगा। क्या होगा बच्चे? डी आंसर करेक्ट होगा। <clears throat> टंग ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है व्हीकल के रूप में। हाँ, थोड़ा सा ईमानदारी से। चलो आगे बढ़ो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, 30 सेकंड का टाइम ये रहा आपके सामने। Varnish which have methylate spirit of the wine in which the soft resins are dissolved are known as. ये मैं आप लोगों को एक नया टॉपिक, नया एक क्वेश्चन है जिसको आपको याद रखना है, मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा। इसका नाम है बेटा लेक्वर। <clears throat> मतलब कि जब हम लोग किस एक सॉफ्ट रेजिन जो आपके पास में होता है उसको हम लोग वाइन के अंदर हम लोग डुबा करके बनाते हैं तो उसे हम लोग कौन सी varnish कहते हैं? तो उसको हम लोग लेक्वर varnish कहते हैं। कौन सी varnish है आपकी? लेक्वर varnish कहते हैं। इन नोट्स के अंदर मैं लेक्वर varnish का नोट्स भी ऐड कर दूंगा तो वहां से आपको याद हो जाएगा। इसका आंसर सी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए, एक बार इससे देखें। लिखा हुआ which of the following is use as the drier in varnish. एक ऐसा आ, आपके पास में <clears throat> following is use as the drier in, हाँ varnish के अंदर ड्रायर के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? कॉपर, लिथार्ज, टर्पेंटाइन या मैस्टिक का? जल्दी से बताएंगे, कॉपर, लिथार्ज, टर्पेंटाइन या मैस्टिक का, इसका आंसर बताओ जल्दी से। चलिए जल्दी से बताएंगे एक बार, क्या आंसर आएगा बच्चा इसका, क्या आंसर होगा इसका, जल्दी से बताएंगे आंसर, जल्दी से देंगे इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से देंगे इसका आंसर क्या आएगा भाई। देखो एक बार क्या पढ़ा था हमने, तुम्हें याद हो तो थोड़ा सा varnish के बारे में बात चल रही है। देखो जरा varnish में मैंने क्या क्या बताया था। रेजिनियस मटेरियल में कौन आ गया बेटा? कोपल, एम्बर, मैस्टिक गम। उसके बाद में linseed oil, turpentine oil, alcohol और ये सब आपका सॉल्वेंट। और ड्रायर के रूप में white copper, litharge, lead acetate, ये सब हो गया। तो आंसर क्या है बेटा? ड्रायर पूछ रहा है ना हमसे, ड्रायर पूछ रहा है अपन लोगों से, तो ड्रायर के रूप में किसका इस्तेमाल करेंगे भाई साहब हम लोग? ड्रायर के रूप में हम लोग इस्तेमाल करेंगे कॉपल। देखो कॉपल और मैस्टिक गम, ये दोनों तो क्या हो गया आप लोगों के, ये दोनों हो गए आप लोगों के बेस के रूप में, ठीक है, रेजिनियस मटेरियल के रूप में। उसके बाद लिथार्ज और टर्पेंटाइन, ये आपका क्या है, सॉल्वेंट है। तो लिथार्ज क्या है बेटा, ड्रायर है, तो बी इसका सही आंसर आएगा। देखते हैं एक बार कितने बच्चों ने आंसर सही दिया। B is the correct answer. अच्छा ये तो दूसरे लास्ट वाले का है, ठीक है, चलो B is the correct answer. Next question देखेंगे हम लोग, which of the following act as a vehicle for the paint. इनमें से कौन एक पेंट में व्हीकल के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, पेंट में व्हीकल के रूप में कौन इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है आपका linseed oil, naphtha, turpentine oil या लेड सल्फेट। जल्दी से बताएंगे कौन सा किया जाएगा use, linseed oil, naphtha, turpentine या फिर लेड एसीटेट, इनमें से किसका आप लोग इस्तेमाल करोगे, ठीक है, तो जल्दी से आंसर देंगे इसका।
जल्दी से बताएंगे एक बार। अशोका बैच में क्लास नहीं चल रही, कौन से कौन से क्लास नहीं चल रही भाई? चलिए कौन सी क्लास नहीं चल रही भाई? क्या आंसर देंगे बेटा? लाइनसीड ऑयल, नेफ्था, टर्पेंटाइन या लेड एस सल्फेट। तो आंसर क्या आएगा बेटा? Linseed oil is the correct answer, A is the correct answer. देखते हैं कितने बच्चों ने इसका आंसर सही दिया। 62% बच्चों ने सही आंसर दिया इसका, ठीक है। बी पे गए बहुत सारे बच्चे, फिर भी नेफ्था के ऊपर, ठीक है ना। चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, दैट इज और लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास, यहाँ पे हम लोग इतना ही करेंगे इस क्लास को, ठीक है। चलो क्या लिख रहा है इस जगह में, paint film become powder due to. Paint film जो होती है वो उसमें पाउडर के रूप में क्यों झड़ने लग जाती हैं? पेंट की जो फिल्म होती है वो पाउडर के रूप में क्यों झड़ने लग जाती हैं? तो पहले यहाँ पे लिख रहा है आपके पास में bad workmanship, wrong choice of paint, paint के रॉन्ग चॉइस की वजह से, और insufficient oil in the primer, primer में इनसफिशिएंट ऑयल होने की वजह से ऐसा होता है, या मॉइस्चर की वजह से। तो आंसर देंगे जल्दी से, इसका क्या आएगा भाई? तीस सेकंड का टाइम है, जल्दी से इसको आप लोग सॉल्व करके बताएं मुझे, जल्दी से एक बार सॉल्व करके बताएं आप लोग क्या आंसर आएगा इसका। जल्दी से एक बार सॉल्व करके बताएं भाई इसका क्या आंसर आएगा, ईमानदारी से जल्दी से बता दें भाई क्या आंसर आएगा भाई, जल्दी से बता दें क्या आंसर आएगा इसका। मैंने बताया था जब आप लोग जब आप लोग पेंट के अंदर जब आप लोग पेंट के अंदर क्या मिलाते हो, कम मात्रा में ऑयल मिलाते हो, तो वहां पे पेंट आपका क्या हो जाएगा, झड़ने लग जाएगा पाउडर के रूप में। तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे यहाँ पे, या मतलब उस जगह पे हमें दिखाई देगा कि जो पेंट फिल्म है आपकी वो पाउडर के रूप में झड़ना चालू हो गई। कब होगा, जब आपने प्राइमर के अंदर ऑयल को सफिशिएंट मात्रा में नहीं मिलाया है तब। तो इसका क्या होगा यहाँ पे, सी आंसर सही होगा। तो यहाँ पे देखते हैं एक बार, C is the correct answer. क्या आंसर दिया आप लोगों ने, नाइन्टी फोर परसेंट बच्चों ने इसका आंसर सी दिया है। तो आज की क्लास भाई हम लोग यहीं तक करेंगे और कल वाली जो क्लास होगी उसके अंदर, और भाई देखो ये जो हरकतें आपने करी अभी क्लास में कम से कम 80 बच्चे तो एटलीस्ट दिख रहे थे, 80-85 बच्चे दिख रहे थे, लेकिन लास्ट आते आते आप 55 इवन 40-45 पे भी चले गए थे अभी। तो ये तरीके की अगर क्लास होगी तो मैं क्लास नहीं लूँगा। मैं बहुत ही स्पष्ट हूँ इन चीज़ों में, क्योंकि भाई देखो अगर आपको मुझसे एनर्जी आती होगी तो मुझे भी आप लोगों से एनर्जी आती है, ठीक है ना। तो मैं अगर आपको क्लास बढ़िया लगती है तो भाई पहुंचा दिया करो सही जगह पर इन चीज़ों को, ठीक है, जहाँ से कि एक साथ पढ़ोगे तो और आपको कंपटीशन वाला फील आएगा कि नहीं आएगा। हमारे अब देखो आज मेरे को खुद को लगा कि मेरी एनर्जी पहले के दिनों में कम रही, क्योंकि आप लोगों की एनर्जी कुछ नहीं थी तो कोई मतलब भी नहीं था, ठीक है। चलिए <clears throat> चलो ओके, चलिए हाँ, जो एक टॉपिक बचा था सीमेंट के अंदर उसे हम लोग कल पढ़ेंगे। और कल का टाइम हमारा आप बताइए सेम रखें या फिर सेम रखें या फिर हम लोग उसको पहले रखें थोड़ा सा, नौ बजे से रख लें आप कहो तो नौ से ग्यारह तक रख लेते हैं, जल्दी से बताइए।
जल्दी से बताएं क्या टाइम रखें इसका क्लास का भाई। हाँ तो देखो ना, वो आते ही नहीं है तो भाई आपने भेजा वो आए नहीं, तो आप सोचिए कि सीरियस ही नहीं है कोई क्लास के लिए, है ना। अगर हम भी सीरियस होना बंद कर देंगे तो गड़बड़ नहीं हो जाएगी। चलो हम लोग करते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, नेक्स्ट क्लास में। एंड तब तक के लिए आप सभी का शुक्रिया, thank you so much, take care और ध्यान रखिए अपना। इसके नोट्स आप लोगों को मिल जाएंगे, मैंने आपको टेलीग्राम चैनल बताया था, एक बार और बता देता हूँ। इस टेलीग्राम चैनल पर आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस टेलीग्राम चैनल पर आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इसके नोट्स भी मिल जाएंगे, आपके डाउट भी सॉल्व हो जाएंगे, सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए ओके, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, एंड तब तक के लिए आप लोगों का शुक्रिया, thank you so much, take care, bye bye, love you.